Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Environment के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा चौथा लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम December महीने के Environment के Current Affairs को रिवाइज करेंगे। इस पूरे सेशन की जो पीडीएफ है वो आपको OnlyIAS की वेबसाइट पर अवेलेबल मिलेगी। उसके लिए आपको वेबसाइट के डाउनलोड सेक्शन में जाना होगा। किसी भी अदर पीडीएफ को अवेल करने के लिए आपको OnlyIAS के टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करना होता है। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इस सेशन का first important article 12th GRIHA Summit के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? Union Minister of State, Ministry of Housing and Urban Affairs ने अभी हाल ही में 12th GRIHA virtual summit को इनॉग्रेट किया न्यू दिल्ली में। कोविड नाइन्टीन का समय चल रहा है तो समिट्स वगैरह वर्चुअली ही हो रही हैं। इस समिट के बारे में बात करते हैं। समिट है मतलब कुछ लोग एक साथ इकट्ठा होंगे, बैठेंगे और बातचीत करेंगे। बातचीत करनी क्यों है, ये महत्वपूर्ण सवाल है। देखिए, आने वाले एक दशक में इंडिया की 50% पॉपुलेशन शहरों में रहेगी, जिसके लिए हमें अर्बन लैंडस्केप की आवश्यकता पड़ेगी। जो वाटर नीड है वो भी डिमांड के कंपैरिजन में दोगुनी हो जाएगी। हमें बहुत सारा गार्बेज प्रोसेस करना पड़ेगा। ऐसी स्थिति में जो इंडिया का अर्बन एरिया है वो बहुत ही हैफेजर्ड कंडीशन में जाने वाला है। लेकिन हमारे पास समय है, हम प्लानिंग कर सकते हैं और इन चीज़ों को बेहतर कर सकते हैं। जो हमारा इंफ्रा है हम उसे ऐसे डेवलप कर सकते हैं, जो बिल्डिंग्स हैं उन्हें ऐसे बना सकते हैं कि वो Environment को फेवर करें, ना कि उनको इरोड करें, नुकसान पहुंचाएं। लेकिन ये सॉल्यूशंस कैसे निकलेंगे, इसके लिए हमें आपस में मिल बैठ के बातचीत करनी होगी और इसी उद्देश्य से इस GRIHA Summit को ऑर्गेनाइज करवाया जाता है ताकि सभी लोग मिलकर बैठें, कुछ इनोवेटिव टेक्नोलॉजीज के बारे में बात की जाए, सॉल्यूशंस के बारे में बात की जाए, ताकि आने वाला जो हमारा समय है उसके लिए हम एक रोबस्ट मैकेनिज्म डेवलप कर सकें जिससे सभी को फायदा हो। इस बार थीम रही रिजुविनेटिंग रेजिलिएंट हैबिटेट, मतलब ऐसे घर बनाए जाएं, ऐसा हैबिटेशन डेवलप किया जाए जो कि फायदेमंद हो, Environment को डिग्रेड करने वाला ना हो, रेजिलिएंट हो। लॉन्च इवेंट में देखिए हमारे जो वाइस प्रेसिडेंट थे उन्होंने शाश्वत मैगजीन को भी लॉन्च किया, एक किताब भी लॉन्च की गई थर्टी स्टोरीज बियॉन्ड बिल्डिंग्स। इस इवेंट के दौरान ही इसको भी लॉन्च किया गया। अगर हम GRIHA Summit के इतर गृहा की बात करें तो देखिए गृहा एक रेटिंग टूल भी है। इसका फुल फॉर्म है green rating for integrated habitat assessment. Rating tool का मतलब ये है, ये बताता है, असेसमेंट करता है कि जो बिल्डिंग है वो जो नेशनली एक्सेप्टेबल बेंचमार्क्स हैं उनके कंपैरिजन में कितना बढ़िया परफॉर्म करेगी, उसका असेसमेंट करना। असेसमेंट करता कौन है? गृहा काउंसिल असेसमेंट करती है। है क्या ये? ये not for profit Society है जिसे टेरी और एमएनआरई ने मिलकर सेटअप किया था। टेरी का फुल फॉर्म है the energy and resource institute और MNRE stands for ministry of new and renewable energy. उद्देश्य यही है कि इंडिया में ग्रीन बिल्डिंग को प्रमोट किया जाए। मैकेनिज्म क्या ऑप्ट किया जाता है? जो बिल्डिंग्स वगैरह बन रही हैं शुरू से ही उनके डिजाइन को इवेल्युएट कर लिया जाता है और उसकी पूरे लाइफ साइकिल में उसकी क्या परफॉर्मेंस होगी उसके बेसिस पे उस बिल्डिंग को रेट कर दिया जाता है।
पैरामीटर्स क्या इस्तेमाल किए जाते हैं, साइट कैसी है जहां पर बिल्डिंग बन रही है, क्या रिसोर्सेज का अच्छी तरीके से यूटिलाइजेशन हो रहा है, बिल्डिंग को कैसे ऑपरेट और मेंटेन किया जाएगा और इनोवेशन कितना इस्तेमाल किया गया है, बेनिफिट्स क्या होंगे या क्या होते हैं इस रेटिंग के। इसकी मदद से हमें पता कर पाते हैं कि बिल्डिंग्स कितने बढ़िया तरीके से बनाई जा रही हैं, वो ग्रीन हाउस गैस का ज़्यादा एमिशन तो नहीं करेंगी, इनोवेशन कितना बढ़िया है, एनर्जी का कंजम्पशन वहाँ पे कितना होगा और वो नेचुरल रिसोर्सेज पे कितना स्ट्रेस डाल रहा है। हमें ये सब पहले से पता होता है तो उसके बेसिस पे हम काम कर लेते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ और भी इनिशिएटिव हैबिटेट से जुड़े हुए हैं। ग्लोबल हाउसिंग टेक्नोलॉजी चैलेंज अभी 2019 में जनवरी में लॉन्च किया गया था, ऑर्गेनाइज किया गया था ministry of housing and urban affairs के द्वारा। उद्देश्य ये था कि वर्तमान में जो भी best available construction, construction technologies हैं हम उनका इस्तेमाल करें ताकि ग्रीन बिल्डिंग्स बन सकें, ऐसे बिल्डिंग्स बन सकें जो कि डिजास्टर को सहने की क्षमता रखते हों। एक और इनिशिएटिव है जो कि हाउसिंग से ही जुड़ा हुआ है, that is ASHA, affordable sustainable housing accelerator. Accelerator का मतलब ये होता है जो मदद करे, चीजों को बढ़ाए। इसके तहत देखिए 5 इंक्यूबेशन सेंटर्स को स्टैब्लिश किया गया। इंक्यूबेशन सेंटर्स ऐसे सेंटर्स होते हैं जो मदद करते हैं। अब इंक्यूबेशन सेंटर किसी भी फील्ड में हो सकता है, वो जिस फील्ड में होगा उस फील्ड में मदद करेगा। मदद ये कैसे करते हैं कि कौन सा बढ़िया मटेरियल आप इस्तेमाल करो, प्रोसेस कैसा हो घरों को बनाने का, टेक्नोलॉजीज कैसी इस्तेमाल की जा सकती हैं कि रिसोर्सेज का अच्छी तरीके से यूटिलाइजेशन हो, ये सब ये बताते हैं, मदद करते हैं ना एक्चुअली में। जो कि Cannabis के बारे में है। UN commission on narcotic drug ने अभी हाल ही में रिक्लासीफाई किया Cannabis को और फोर्थ शेड्यूल से बाहर कर दिया, जो कि most dangerous category of drugs की एक सूची थी, एक लिस्ट थी, जिसका भारत ने विरोध भी किया, क्योंकि Cannabis यानी कि गांजा और कुछ मिलते जुलते जो ऐसे प्रोडक्ट्स इससे तैयार किए जाते हैं जो ह्यूमन लाइफ के लिए समटाइम्स डेंजरस होते हैं और क्वालिटी ऑफ लाइफ को डिग्रेड करते हैं। जो सीएनडी है उसे 1961 का जो single convention on narcotic drug है उसके शेड्यूल 4 से भी बाहर किया गया। इसके पहले Cannabis को कुछ डेडलीएस्ट जो एडिक्टिव ओपियोइड्स हैं, जो नशीले पदार्थ हैं, उनकी श्रेणी के साथ जोड़ा गया था, हीरोइन के पैरेलल इसे रखा गया था, लेकिन अभी हटा दिया गया। कई सारी यूरोपियन कंट्रीज मांग कर रही थी क्योंकि मेडिसिन इंडस्ट्री में इसका काफी ज्यादा इस्तेमाल होता है। फोर्थ शेड्यूल में होने की वजह से मेडिसिन इंडस्ट्रीज के ऊपर भी काफी ज्यादा रिस्ट्रिक्शंस होते थे, जिसे हटाने का वो लगातार प्रयास कर रहे थे। जो Cannabis प्लांट होता है डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक ये एक जेनरिक टर्म है जिसमें कई तरीके के साइकोएक्टिव प्रिपरेशंस वाले प्लांट आ जाते हैं। साइकोएक्टिव का मतलब ऐसे किसी प्लांट से है या किसी भी ऐसे पदार्थ से है जो हमारे दिमाग की फंक्शनिंग को हिंडर करता है, डिसरप्ट करता है। तो डब्ल्यू एच ओ के मुताबिक Cannabis कैटेगरी में या इस जीनस में ऐसे प्लांट्स आते हैं जो सबसे ज्यादा ट्रैफिक किए जाते हैं या इलीगली कल्टीवेट किए जाते हैं। इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट साइकोएक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है, जो तत्व है, वो है delta nine T H C. NDPS act के मुताबिक जो Cannabis प्लांट है उसका मतलब इस जीनस से बिलोंग करने वाले कई सारे प्लांटों से, प्लांट्स या पौधों से है।
देखिए, वियना बेस्ड एक सीएनडी जो कमीशन ऑन नारकोटिक ड्रग है, उसे 1946 में फाउंड किया गया था, जिसने डिसाइड किया कि दुनिया भर में जो ऐसे ड्रग्स हैं जो ह्यूमन लाइफ को नुकसान पहुंचाते हैं, हम उन्हें कंट्रोल करेंगे। शेड्यूल 4 में सबसे ज्यादा डेंजरस कैटेगरी के ड्रग्स को शामिल किया गया, जिसमें Cannabis को भी डाला गया। इसके बाद इंडिया ने भी 1985 में अपने लिए एक कानून बनाया, उसमें बोला गया कि सभी देश अपने अपने कानून बनाकर इसे लीगलाइज करें और इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस इंपोज करें लीगल मैनर में। तो narcotics drugs and psychotropic substance act 1985 India में आया, जिसके तहत Cannabis को यहां पे इलीगल डिक्लेयर किया गया। तो यूएन एजेंसी ने इसे रिक्लासिफिकेशन में बाहर कर दिया फोर्थ, अ, शेड्यूल से। तो इसका क्या मतलब है? क्या दुनिया भर में अब सभी लोग Cannabis का इस्तेमाल बहुत फ्रिक्वेंटली करने लगेंगे? ऐसा नहीं है। हर देश के पास अपना कानून है इसको लेकर। जब तक वो अपने देश के पार्टिकुलर कंट्री के कानून में बदलाव नहीं करेंगे, रेगुलेशंस नहीं हटाएंगे, तब तक तो जो जैसे है वैसे ही चलता रहेगा। ठीक है, देखते हैं अगला आर्टिकल जो कि Climate Ambition Summit के बारे में है। यूनाइटेड नेशंस, यूनाइटेड किंगडम और फ्रांस, इन तीनों ने मिलकर Climate Ambition Summit 2020 होस्ट किया वर्चुअली। कोविड नाइनटीन चल रहा है तो सब कुछ वर्चुअली ही हो रहा है, तो इन तीनों ने मिलकर इसे होस्ट किया है, वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया गया है। क्यों ऑर्गेनाइज किया गया? क्योंकि Paris agreement on climate change जो अडॉप्ट किया गया था 2015 में, उसके 5 साल कंप्लीट हो गए हैं। That's why इस समिट को ऑर्गेनाइज किया गया। ये जो समिट है इसमें प्रयास ये किया गया कि सभी देश एक बार फिर से सामने आएं और जो उनकी कमिटमेंट्स हैं उनको एक बार नया करें कुछ इस तरीके से, ताकि हम पेरिस एग्रीमेंट में जो गोल्स हैं उनको पूरा कर सकें। इस समिट में क्या निकल कर आया? यूनाइटेड किंगडम ने ये प्लेज किया कि जो क्लाइमेट फाइनेंस में वो कंट्रीब्यूट कर रहे हैं, मतलब दुनिया में क्लाइमेट चेंज को हम लड़ सकें, उसके लिए जो यूके का कंट्रीब्यूशन है वो उसको अगले 5 सालों में डबल कर देंगे और 15.5 बिलियन डॉलर कंट्रीब्यूट करेंगे। यूरोपियन इन्वेस्टमेंट बैंक ने ये कहा कि 2025 तक उनका जो 50% इन्वेस्टमेंट होगा वो Environment एंड क्लाइमेट सेक्टर में जाएगा, जो उसको प्रिजर्व करे, बचाए। क्लाइमेट फाइनेंस कमिटमेंट की भी बात की गई, जहां पर यह कहा गया कि जो ऐसे प्लान्स हैं जो क्लाइमेट चेंज को अडॉप्ट करने के लिए बनाए जा रहे हैं, पॉलिसीज हैं, उनको इंप्लीमेंट करने के लिए, उसके लिए पैसे खर्च किए जाएंगे, सपोर्ट किया जाएगा। हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने यह बोला कि इंडिया ना केवल पेरिस एग्रीमेंट टारगेट्स को अचीव करने के बिल्कुल ट्रैक पर है, बल्कि हमने एक्सपेक्टेशंस के बियॉन्ड काम किया है। तो ये बातें इस एम्बिशन में या इस समिट में निकल कर आती हैं। पेरिस एग्रीमेंट कमिटमेंट में इंडिया की प्रोग्रेस क्या है उस पर बात कर लेते हैं। इंडिया ने 2005 के लेवल पर जो अपना एमिशन है वो 21% तक कम कर दिया है। इंडिया का जो रिन्यूएबल एनर्जी की कैपेसिटी है वो दुनिया में चौथी सबसे बड़ी है। At the same time India का टारगेट 2020 तक 175 गीगावाट का है, जो कि ऑलमोस्ट एंड होने वाला है। इंडिया ने देखिए सोलर कैपेसिटी को काफी बढ़ा लिया है। पहले हमारी कैपेसिटी 2.63 गीगावाट की हुआ करती थी इन 2014, और अब ये बढ़कर 36 गीगावाट की हो चुकी है इन 2020।
वर्ल्ड स्टेज पर हम देखते हैं तो इंडिया ने दो बहुत इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव लिए हैं, एक सोलर अलायंस और दूसरा coalition for disaster resilient infrastructure, ताकि हम ऐसा इंफ्रा डेवलप कर सकें जो डिजास्टर को बियर कर सके, सह सके। पेरिस एग्रीमेंट की बात करें तो इस एग्रीमेंट को यूएनएफ ट्रिपल सी का जो कॉप 21 था उसमें पेरिस में 2015 में अडॉप्ट किया गया था। उद्देश्य यही था कि जो ग्लोबल टेम्परेचर है हम उसे प्री इंडस्ट्रियल लेवल से 2 डिग्री के ऊपर नहीं जाने देंगे और कोशिश ये रहेगी कि हम इसे 1.5 डिग्री पर रोक दें सेल्सियस पर ग्लोबल टेम्परेचर। आर्टिकल है वो Climate Change Performance Index 2020 के बारे में है। इंडिया को अच्छी खासी रैंक मिली है, यद्यपि पिछले साल की तुलना में एक कम है बट फिर भी अच्छी रैंक है, जो कि यूरोपियन यूनियन और यूनाइटेड किंगडम जैसे देशों के साथ साथ है लेटेस्ट एडिशन में Climate Change Performance Index के। इसे पब्लिश किया जाता है एक Environment थिंक टैंक के द्वारा, नाम है जर्मन वॉच। 2005 से ही इसे पब्लिश किया जा रहा है। ये इंडिपेंडेंट मॉनिटरिंग टूल का इस्तेमाल करते हैं कंट्रीज को ट्रैक करने के लिए कि Environment को प्रोटेक्ट करने के लिए या क्लाइमेट को प्रोटेक्ट करने के लिए कंट्रीज कैसे परफॉर्म कर रही हैं। यहाँ पर देखिए 57 कंट्रीज के साथ साथ यूरोपियन यूनियन को भी यहाँ पे ट्रैक किया जाता है, जो कि कुल मिलाकर 90% ऑफ ग्लोबल ग्रीन हाउस गैस का एमिशन करते हैं। अब यहाँ पर देखिए कुछ क्राइटेरिया इस्तेमाल किया जाता है इनके द्वारा। चार क्राइटेरियाज हैं जिसमें कई सारे इंडिकेटर्स हैं, 14 इंडिकेटर्स हैं। ग्रीन हाउस गैस का एमिशन कितना कर रही है कोई भी कंट्री, पूरा जो स्कोर होता है उसमें 40% वेटेज तो इसी का होता है ग्रीन हाउस गैस एमिशन का। रिन्यूएबल एनर्जी का इस्तेमाल कितना हो रहा है 20% वेटेज के साथ, एनर्जी यूज कैसे हो रहा है 20%, और क्लाइमेट पॉलिसी किसी कंट्री की कैसी है उसे भी 20% का वेटेज दिया गया है। अभी क्लाइमेट पॉलिसी वाला पार्ट बड़ा अच्छा है, कौन सा देश किस प्रकार की पॉलिसीज बनाकर क्लाइमेट चेंज को टैकल करने का प्रयास कर रहा है ताकि वो पेरिस एग्रीमेंट के जो गोल्स हैं उसे अचीव कर सके, इसे भी ये इवैल्यूएशन में लेते हैं। That's great. Findings क्या आई? इंडिया को देखिए सेकंड टाइम टॉप 10 में रैंकिंग मिली। लास्ट टाइम इंडिया को दो, अ, नाइन्थ रैंक मिली थी और इस बार टेंथ रैंक दी गई है। स्कोर जो है वो आउट ऑफ 100 63.98 है। देखिए रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में अगर आप इसे छोड़ दें तो बाकी सब में इंडिया ने काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। रिन्यूएबल एनर्जी के फील्ड में इंडिया अभी अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाया है। इंडेक्स में देखिए ये कहा गया है कि कोई भी कंट्री भी बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है कि 2015 के पेरिस एग्रीमेंट के जो गोल्स हैं उनको अचीव किया जा सके। इसीलिए इस एग्रीमेंट में फर्स्ट, सेकंड और थर्ड रैंक किसी को भी नहीं दिया गया है। रैंक स्टार्ट ही फोर्थ से होती है और इंडिया को टेंथ मिली है। जो छह जी ट्वेंटी की कंट्रीज हैं वो काफ़ी कम परफॉर्मर रही हैं, लो परफॉर्मर रही हैं। यूनाइटेड स्टेट्स को सिक्सटी फर्स्ट रैंक दी गई है जो वर्स्ट परफॉर्मर है, सबसे खराब इन्होंने ही परफॉर्म किया है। इस ग्राफ में आप देखेंगे क्लैरिटी मिल जाएगी। 1 2 3 रैंक किसी को नहीं दी गई है, उसके बाद फोर्थ स्वीडन को, देन यूके को, इंडिया को टेंथ मिली है। 2019 में इंडिया की रैंक नाइन्थ थी, अठारह में ग्यारह, चौदह, बीस, पच्चीस और इकतीस, मतलब इंडिया ने लगातार इसमें अपनी रैंक को इम्प्रूव किया है। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो इको डक्ट और इको ब्रिज के बारे में है। देखिए, हाल ही में रामनगर फॉरेस्ट डिवीजन तो नैनीताल डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगा उत्तराखंड में, उन्होंने एक इको ब्रिज बनाया और ये उनका फर्स्ट इको ब्रिज है जो कि रेप्टाइल्स और छोटे मैमल्स के लिए इस्तेमाल हो सकता है। अब इनको बनाने की आवश्यकता देखिए, यहाँ इमेज में देखिए, ये बीच से जंगल के बीचों बीच एक सड़क जा रही है। अब इसमें एक बैरियर का काम करती है ये सड़कें, मतलब जो जीव इस तरफ हैं वो इसी तरफ रह जाएंगे, इस पार नहीं जा पाएंगे, या अगर जाने का प्रयास करेंगे तो समटाइम्स एक्सीडेंट्स की संभावना बनी रहती है। इससे लॉस होता है ह्यूमन लाइफ को भी और जानवरों को भी नुकसान होता है। कई बार जो जानवर इसे बैरियर मानकर इस पार से इस पार नहीं जाएंगे, अगर उनका हैबिटेट इस तरफ कमज़ोर हो गया तो उनके लोकलाइज्ड वे में एक्सटिंक्ट होने का खतरा भी बना रहता है। तो यूजुअली इन ब्रिजेस का इस्तेमाल कई बार इनके ऊपर पेड़ वगैरह भी प्लांट कर दिए जाते हैं, घासें वगैरह लगा दी जाती हैं ताकि लुक इसका बिल्कुल नॉर्मल आ जाए, जानवरों को ऐसा ना लगे कि ये कोई पुल है या कोई नई चीज़ है, उन्हें लगे कि ये नॉर्मल पाथवे है। ब्रिजेस देखिए तीन तरीके के बनाए जाते हैं। कैनोपी ब्रिजेस होते हैं जो मंकी, स्क्वेरल्स ऐसे जीव जो पेड़ों पर रहते हैं उनके इस्तेमाल में आते हैं बैरियर्स को क्रॉस करने के लिए। कंक्रीट अंडरपास होते हैं या ओवरपास होते हैं, पुल होते हैं, या फिर कुछ टनल्स होती हैं, छोटी-छोटी पुलिया होती है जिसे आप कलवर्ट्स बोल सकते हैं, उसमें एम्फीबियंस वगैरह क्रॉस करते हैं। सिग्निफिकेंस ये होती है कि कनेक्शन बिल्ड करके रखते हैं, हम जंगलों को बांट देते हैं किसी हाईवे या फिर अदर बैरियर के माध्यम से, तो ये पुल उन्हें जोड़ के रखते हैं, उन्हें बटने नहीं देते, ठीक है। अगला आर्टिकल एमिशन गैप रिपोर्ट 2020 के बारे में है। यूएनईपी ने अभी हाल ही में इसे जारी किया है 2020 के लिए। UNEP United Nations Environment Programme इसे जारी करता है। पर्पस ये है कि हम ये पता कर सकें कि अभी हम एमिशन जो है उसे कितना कम कर रहे हैं, और जो पेरिस क्लाइमेट चेंज का हमारा टारगेट है कि हम 2 डिग्री सेल्सियस से टेम्परेचर ग्लोबल वार्मिंग जो बढ़ रही है उसे रोकने के लिए ग्लोबल टेम्परेचर 2 डिग्री सेल्सियस जो बढ़ रहा है प्री इंडस्ट्रियल एरा के कंपैरिजन में उसके नीचे रखेंगे। कोशिश ये रहेगी कि 1.5 डिग्री सेल्सियस के भी नीचे रखें या उसके आसपास रखें। तो इसके बीच में गैप कितना है? एमिशन गैप का मतलब कमिटमेंट गैप भी होता है। फॉर एग्जाम्पल, हमें 100 यूनिट जो एमिशन है उसे कम करना है, लेकिन जो हमने टारगेट्स डिसाइड किए हैं उसके हिसाब से हम केवल 80 यूनिट ही एमिशन कम कर रहे हैं। तो ये जो 20 यूनिट का गैप है इसे ही एमिशन गैप रिपोर्ट कहा जाता है। मतलब यह है कि हमें करना क्या है और हम कर क्या रहे हैं, इसके बीच का जो गैप है that is emission gap report. जरूरी भी है क्योंकि तभी तो हमें पता चलेगा कि हम जो काम कर रहे हैं उससे हमारे टारगेट्स मीट होंगे कि नहीं होंगे। अगर हमें जानकारी ही नहीं रहेगी तो फिर तो सब मनमानी करते ही रहेंगे, will not get an idea. अब यहाँ पर एमिशन गैप रिपोर्ट में फाइंडिंग क्या आई है कि ग्लोबल जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं इनका एमिशन 2019 में भी बहुत ज़्यादा रहा, 52.4 गीगाटन कार्बन इक्विवेलेंट हमने रिलीज किया है। फॉसिल फ्यूल से जो कार्बन डाइऑक्साइड गैस का एमिशन होता है वो बहुत ही ज़्यादा है। और तीसरा यह है कि फॉरेस्ट फायर्स की वजह से भी ग्रीन हाउस गैसेस का एमिशन बढ़ रहा है, दो, दो, टू पॉइंट सिक्स परसेंट बढ़ा है क्योंकि फॉरेस्ट फायर काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं हाल फिलहाल में, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए United Nations Environment Programme एक ग्लोबल इन्वायरमेंटल अथॉरिटी है। फिफ्थ जून 1972 को इसे स्टैब्लिश किया गया था। एजेंडा यही है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट इंश्योर करें और अच्छी तरीके से जो Environment है उसे सिक्योर किया जाए। इनकी कुछ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं, those are emission gap report, global environment outlook, frontiers, invest into healthy planet. कुछ इनके कैंपेन्स भी हैं, beat pollution, UN 75, world environment day, wild for life. और इसका हेडक्वार्टर केन्या के नैरोबी में है। Giant African snail invasion के बारे में है। स्नेल कुछ ऐसा दिखता है जिसे आप आम बोलचाल की भाषा में घोंघा भी बोलते हैं। देखिए, स्टडीज में ये मिला है कि जो जाइंट अफ्रीकन स्नेल है उसका इन्वेजन अभी केरला में हो रहा है। जो जाइंट अफ्रीकन स्नेल है ये कुछ बहुत ही खराब इन्वेजिव स्पीसीज में से एक है। इन्वेजिव स्पीसीज ऐसी होती हैं जो बाहर से किसी जगह पे चली जाती हैं, वहां के फ्लोरा या फौना को नुकसान पहुंचाने लगती हैं। आईयूसीएन ने इसे वर्स्ट इन्वेजिव स्पीसीज डिक्लेयर किया है। इनसे कई तरीके की बीमारियां ह्यूमंस में भी होती हैं, जैसे कि इओसिनोफिलिक मेनिंगिटिस। देखिए, मेनिंगिटिस जो होता है वो एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें मेनिंग्स में इन्फ्लेमेशन या जलन होती है। मेनिंग्स देखिए जो तीन मेम्ब्रेन्स होते हैं जो हमारे ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड को कवर करते हैं, उनमें से एक होता है। ये व्हाइट जो ब्लड सेल्स हैं उनको ज्यादा अफेक्ट करता है। इसके अलावा सेप्टिकेमिया, ये देखिए बीमारी है जिसमें बैक्टीरियाज बस ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर जाते हैं, इन्फेक्शन कॉज कर देते हैं। ऐसी बीमारियां इस स्नेल के वेरियस जगहों पर स्प्रेड हो जाने से फैलने लगती हैं। तो ह्यूमंस के लिए भी ये नुकसानदेह है डेफिनेटली। जो जाइंट अफ्रीकन स्नेल है वो एशिया और अफ्रीका में पाया जाता है। इसके इन्वेजन एशिया अफ्रीका में कई सारी कई बार देखे गए हैं। जो नई स्नेल पॉपुलेशन है वो इंडिया में अलग-अलग सोर्सेज से आती रही है, जिसने दुनिया के अन्य हिस्सों को भी प्रभावित किया है। देखिए, इनकी जो पॉपुलेशन इंडिया में पाई जाती है उनकी जेनेटिक वैरायटी बहुत ज्यादा है कंपैरिजन टू अफ्रीकन कॉन्टिनेंट। इससे ये लगता है कि इंडिया में इनका जो इन्वेजन है वो कई बार हुआ है। मेनली केरला इससे काफी ज्यादा प्रभावित रहा है। ये जो पूरी स्टडी है इसे केरला का जो फॉरेस्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट है उसने कंडक्ट किया, Kerala state council of science technology and environment के साथ मिलकर 2016 से 20 के बीच में। इस स्टडी को पब्लिश किया गया है एक बायोलॉजिकल जर्नल लिनियन Society में। ठीक है,
हमारा अगला आर्टिकल ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के बारे में है। Wild life institute of India ने अभी ये प्रपोजल दिया है कि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड का जो भी हैबिटेट है वहां से जो भी पावर ट्रांसमिशन होगा वो जमीन के अंदर से होगा, ताकि ग्रेट इंडियन बस्टर्ड के लिए कोई खतरा पैदा ना हो। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, आप इन्हें पॉपुलरली या शॉर्ट फॉर्म में जीआईबी भी कह देते हैं कई बार अंडरस्टैंडिंग के लिए। ये हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड है जो एंडेमिक है इंडिया, इंडियन सब कॉन्टिनेंट की, मतलब इंडिया के ही कुछ इलाकों में पाई जाती है, इंक्लूडिंग पाकिस्तान के कुछ हिस्से। तो ये इंडिया और पाकिस्तान की नेटिव है, इन्हीं जगहों पर मिलती है और राजस्थान का स्टेट बर्ड भी है।
इसकी सबसे बड़ी पॉपुलेशन वैसे आपको राजस्थान में ही मिलती है। कुछ सेंचुरीज हैं या प्रोटेक्टेड एरियाज हैं जहां पर आपको ग्रेट इंडियन बस्टर्ड मिल जाता है। Those are desert national park Rajasthan में, कच्छ बस्टर्ड सेंचुरी गुजरात में, Gujarat, uh, great Indian bustard sanctuary जिसे आप अल्टरनेटिवली जवाहरलाल नेहरू बस्टर्ड सेंचुरी भी बोलते हैं महाराष्ट्र में। अगर आप प्रोटेक्शन स्टेटस की बात करें तो आईयूसीएन स्टेटस क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। आपके लिए दोहराता हूं, IUCN status great Indian bustard का क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में मिलेगा और Indian wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में मिलेगा। खतरा कई सारे कारणों से है, वही सबसे मेजर कॉज तो आपको इन जनरल ह्यूमन इंटरवेंशन ही मिलेगा। एग्रीकल्चर का बढ़ना, एनर्जी प्रोडक्शन या माइनिंग की वजह से उनके हैबिटेट को नुकसान पहुंचाना, ट्रांसपोर्टेशन, इंसानों का इंट्रूजन और कई सारी स्पीसीज जो हैं उनके लिए इन्वेजिव बन जाती हैं जो उनके जीवन को खतरा पहुंचाती हैं। हमारा अगला आर्टिकल हिमालयन ग्रिफिन वल्चर के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? अभी हाल ही में for the first time point Calimere wildlife and bird sanctuary जो है, जो कि आपको नागापत्तिनम डिस्ट्रिक्ट में मिलेगा, वेदरण्यम के नज़दीक में, वहां पर यह पहली बार दिखा। इसका साइंटिफिक नाम है जिप्स हिमालयंसिस। ये ओल्ड वर्ल्ड वल्चर है। ओल्ड वर्ल्ड में वल्चर में ओल्ड वर्ल्ड का क्या मतलब है? देखिए, शुरू में लोगों को अमेरिकन कॉन्टिनेंट के बारे में जानकारी नहीं थी, तो एशिया, यूरोप और अफ्रीका को ओल्ड वर्ल्ड कहा जाता था। तो यहाँ पर जो प्रजातियां हैं उन्हें समटाइम्स ओल्ड वर्ल्ड स्पीसीज कह दिया जाता है। तो ये वल्चर इस रीजन से बिलोंग करता है, इसीलिए इसे ओल्ड वर्ल्ड वल्चर कहा जाता है। ये फैमिली ऐसी पिथ्रिडाई से बिलोंग करता है। अब देखिए, दो लार्जेस्ट ओल्ड वर्ल्ड वल्चर्स हैं जो कि रैप्टर्स भी होते हैं, शिकारी भी होते हैं, उनमें से ये एक है हिमालयन ग्रिफिन वल्चर। ये जो स्पीसीज है ये आपको हिमालय वाला जो एरिया है और उसके आसपास जो तिब्बत प्लेटू का रीजन है वहां पर मिल जाएगा। इसका आईयूसीएन स्टेटस नियर थ्रेटेंड है, साइट्स में अपेंडिक्स 2 में है। टॉक्सिसिटी जो होती है डाइक्लोफेनाक की, जिसकी वजह से जो जिप्स वल्चर्स थे एशिया में वो खत्म हो गए। ये एक दवा होती है जो जानवरों को दी जाती थी जब उन्हें बुखार हो या दर्द हो रहा हो या वो घायल हो गए हों, तो इससे वो दवा उनकी बॉडी में एक्यूमुलेट हो जाती थी और जब वो मर जाते थे तो ये गिद्ध उनको जाकर खाते थे, तो ये उनके शरीर में जाता था और उसके बाद इनके गर्दन का हिस्सा बहुत कमजोर हो जाता था और ये धीमे धीमे मरने लगते थे। तो नेक ड्रॉपिंग भी होती थी वल्चर्स में, स्पेशली जिप्स वल्चर्स में। तो इसकी टॉक्सिसिटी का खतरा ग्रिफिन वल्चर्स में भी होता है। खैर, इनका रैपिड डिक्लाइन नहीं देखा गया वैसा जैसा कि जिप्स वल्चर्स का एशिया में देखा गया। Point Calimere wildlife sanctuary की बात करें तो तमिलनाडु में है ये। 1967 में इसे बनाया गया था। जब इसे बनाया गया था point Calimere wildlife and bird sanctuary को, तो इसका उद्देश्य ये था कि जो ब्लैक बक एंटीलोप होते हैं, काला हिरन जो होता है, जो कि केवल इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ही पाया जाता है, उसको कंजर्व करने के लिए इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को बनाया गया था। और आजकल तो वहां सलमान खान को जाने भी नहीं दिया जाता, ज़्यादा सीरियसली मत लीजिएगा। अगला आर्टिकल है वो हिमालयन शिरोज के बारे में है।
Himalayan serow को अभी फॉर द फर्स्ट टाइम जो स्पीति रीजन है हिमाचल प्रदेश का, कोल्ड डेजर्ट रीजन है ये, वहाँ पर पहली बार देखा गया। ऐसा नहीं है कि पहले हमने इस जीव को कभी देखा ही नहीं है। देखिए, वाइल्ड लाइफ में कुछ कैमराज इंस्टॉल कर दिए जाते हैं, उसके रिकॉर्डेड वीडियो के तौर पे हमने इन्हें पहले भी देखा है, लेकिन हिमाचल प्रदेश के कोल्ड डेजर्ट के इस रीजन में इंसानों से इनका आमना सामना पहली बार हुआ। इसका साइंटिफिक जो नाम है वो कैप्रिकॉर्निस सुमात्रेनेसिस थार है। ये अगर आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि गोट, डोंकी, काउ और पिग का एक मिक्सचर है। वैसे रिजेम्बलेंस गोट की तरह लगता है, बट सभी के फीचर्स आपको यहाँ पे दिख जाएँगे। हर्बीवर्स होते हैं, शाकाहारी होते हैं, मीडियम साइज मैमल है, बड़ा सा सिर होता है, मोटी गर्दन होती है, छोटे-छोटे पैर होते हैं, म्यूल की तरह कान होते हैं और डार्क कलर के हेयर्स होते हैं। डिस्ट्रीब्यूशन की बात करें तो ये कई सारी स्पीसीज हैं वैसे शिरोस की, लेकिन सारी की सारी एशिया में ही पाई जाती हैं। ये 2000 से 4000 का जो मीटर का जो एल्टीट्यूड है वहाँ तक पाए जाते हैं। ईस्टर्न, सेंट्रल, वेस्टर्न हिमालय का जो रीजन है वहाँ पर ये आपको मिल जाएँगे, लेकिन ध्यान देने वाली बात यह है कि आपको ट्रांस हिमालयन रीजन में एब्सेंट मिलेंगे। कई बार जब क्वेश्चंस आपसे टेस्ट सीरीज वगैरह में भी पूछे जाते हैं तो ऐसे ही ट्रिक कर देते हैं वो, ये इन्फॉर्मेशन देख के इसमें कुछ फेरबदल कर देते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट में जो इनका स्टेटस है वो वल्नरेबल है और वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल 1 में है, मतलब इनको प्रोटेक्ट करने के प्रावधान किए गए हैं। तो अगला आर्टिकल है वो मुरैन ग्रास की एक नई प्रजाति के बारे में है, एक नई स्पीसीज के बारे में है जिसे अभी हाल ही में खोजा गया है। इसे नाम दिया गया है इशिमम ज्ञानार्थनामी। इशिमम ज्ञानार्थनामी ये जो नाम है, ज्ञानार्थनामी देखिए एक प्रोफेसर हैं एम के ज्ञानार्थनाम, उन्होंने ग्रासेस के टेक्सोनॉमी मतलब ग्रासेस का जो क्लासिफिकेशन होता है उस पर काफी अच्छा काम किया है। अब ये जो इशिमम है ये ग्रास का जीनस है, मतलब इस फैमिली से ये ग्रास बिलोंग करता है। तो इशिमम जीनस की कई सारी ग्रासेस वेस्टर्न घाट में पाई जाती हैं। तो इसी ग्रास का मतलब इसी में जो मुरैन ग्रास है इस जीनस की, उसी की एक नई प्रजाति अभी आगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने खोजी है, वेस्टर्न घाट का जो प्लेटू वाला एरिया है गोवा में, वहाँ पर, और नाम इसका प्रोफेसर एम के ज्ञानार्थ नाम के नाम पर रख दिया गया। ये जो घास है इसकी खास बात यह है कि ये बहुत हार्श कंडीशन में सर्वाइव कर सकती है। न्यूट्रिएंट्स बिल्कुल कम हो तब भी ये अपना काम चला लेती है, और हर मानसून सीजन में इसमें ब्लूजम्स आ जाते हैं, मतलब आपको छोटे-छोटे फ्लावर्स देखेंगे, ठीक है। अब ये जो है ये इकोलॉजिकल और इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस अवेल करती है, मतलब इसका इस्तेमाल चारे के रूप में भी किया जा सकता है, फॉडर के रूप में किया जा सकता है, तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस इंश्योर हो गई। हैबिटेट की बात करें तो ये लो एल्टीट्यूड का जो लेटराइट, लेटेरिटिक प्लेटू है वहाँ पर हमें देखने को मिलता है, नीचे बहुत ऊंचाई पर नहीं। लेटराइट देखिए ये एक सॉइल का भी टाइप होता है, रॉक का भी टाइप होता है। प्लेटू है तो रॉक टाइप की बात हो रही है। इसमें आयरन और एल्यूमिनियम काफी रिच होता है और इसी वजह से इसका जो कलर है वो रेड हो जाता है, रस्टी रेड। आयरन है तो रस्टी रेड हो ही जाएगा। तो ये तो लेटराइट वर्ड आ गया, तो उसका हमने यहाँ पर एक्सप्लेनेशन देख लिया ताकि उसका मतलब समझ में आता रहे।
जो प्लेटू है, लेटरिटिक प्लेटू, वहां पर भगवान महावीर नेशनल पार्क जो गोवा का है उसके आसपास के एरिया में इश्मम जीनस की ये जो मुरैन ग्रास है वो देखी जाती है। वेस्टर्न घाट में 40 स्पीसीज हमें इश्मम जीनस की ग्रासेस की मिल जाती हैं। अब ये एक नई हमें मिल गई है। अगला आर्टिकल जो कि काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में है। काजीरंगा नेशनल पार्क और जो टाइगर रिजर्व है अब उसे बोट्स और बाइसिकल ट्रैक के जरिए भी एक्सप्लोर किया जा सकेगा। इवन ट्रैकिंग यानी कि जो यात्रा पर पैदल ही चले जाते हैं लोग, उसको भी वहां पे किया जा सकता है। काजीरंगा नेशनल पार्क के बारे में बात करते हैं। आसाम में मिलेगा आपको, 42,996 हेक्टेयर में फैला हुआ है। 1908 में मैरी कर्जन के रिकमेंडेशन पर इस पार्क को स्टैब्लिश किया गया था, जो ईस्टर्न हिमालयन बायोडाइवर्सिटी हॉटस्पॉट है उस पूरे रीजन में। वहाँ का जो गोलाघाट और नागांव डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर यह फैला हुआ है। लीगल स्टेटस की बात करें तो 1974 में ये नेशनल पार्क बना और 2007 में इसे टाइगर रिजर्व बना दिया गया। इंटरनेशनल स्टेटस की बात करें तो यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में आता है, 1985 में आ गया था और इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी कहा गया है इसे बर्ड लाइफ इंटरनेशनल के द्वारा। 2/3 दुनिया के जो ग्रेट वन हॉर्न राइनोज हैं वो आपको यहीं पर मिलेंगे। यहाँ पर जो कंजर्वेशन किया जाता है उसमें बिग फोर स्पीसीज पर फोकस करते हैं, rhinos, elephant, royal Bengal tiger और एशियाटिक वाटर बफेलो। इनके कंजर्वेशन पे काफी फोकस किया जाता है। नेशनल हाईवे 37 इस पार्क के एरिया से होकर गुजरता है और चार नदियां इसे क्रॉस करती हैं, क्रिश क्रॉस करती हैं इनफैक्ट, ब्रह्मपुत्रा, दिफ्लू, मोरा दिफ्लू और मोरा धनसीरी। कुछ और भी नेशनल पार्क आपको आसाम में मिलेंगे, 2000 डिब्रू सैखोवा, मानस, नामेरी और Rajiv Gandhi Orang national park. Article जो कि मिरिस्टिका स्वैम्प ट्री फ्रॉग के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? कॉन्टेक्स्ट ये है कि Myristica, you can say Myristica जो स्वैम्प ट्री फ्रॉग है उसे for the first time record किया गया है। कहां पर रिकॉर्ड किया गया है? केरला के थिरुस्सुर डिस्ट्रिक्ट में। वहां पर कहां? थिरुस्सुर डिस्ट्रिक्ट का जो वजिचल रिजर्व फॉरेस्ट है वहां पर इसे आइडेंटिफाई किया गया है। ठीक है, अब अंडरस्टैंडिंग के लिए एक एक वर्ड पकड़ेंगे ताकि आसानी से समझ में आ जाए। ट्री फ्रॉग ये समझना आसान है, मतलब एक मेढक जो ऐसे किसी पेड़ पर रहता होगा। अब यहाँ पर स्वैम्प का क्या मतलब है? देखिए, स्वैम्प एक तरीके का वेटलैंड होता है। वेटलैंड एक शैलो वाटर रीजन होता है, मतलब जहां पर पानी छिछला होता है, एक प्रकार का ट्रांजिशन जोन होता है। ये कोई वाटर बॉडी है, यहाँ पर लैंड है, तो ये जो बीच का एरिया है ट्रांजिशन वाला, इसे यूजुअली आप स्वैम्प बोल सकते हैं, जहां पर छिछला पानी होता है। अब अगर इस वेटलैंड में केवल ग्रासेस हैं तो इसे मार्श कहा जाता है। It is also a type of wetland, ठीक है, मार्श। और अगर यहां पर पेड़ भी हों तो उसे स्वैम्प कहा जाता है। यहां पर हम स्वैम्प कह रहे हैं मतलब अ टाइप ऑफ वेटलैंड जिसमें पेड़ पाए जाते हैं, तभी तो ये ट्री फ्रॉग वहां ट्री पे रहेगा। अब बात करते हैं मायरिस्टिका क्या है। देखिए, मायरिस्टिका जो है वो एक टाइप ऑफ ट्री है, जो कि मायरिस्टिका ही एक जीनस है, उससे बिलोंग करता है। So it's a kind of tree. तो इस स्वैम्प वाले एरिया में मायरिस्टिका ट्री पाया जाता है, इसीलिए इस पूरे रीजन को मायरिस्टिका स्वैम्प कहा जाता है। अब वहाँ के पेड़ों पर ये फ्रॉग मिला है तो इसे मायरिस्टिका स्वैम्प ट्री फ्रॉग कह दिया गया। I hope you got the point. तो मायरिस्टिका स्वैम्प ट्री फ्रॉग जो है वो एंडेमिक है वेस्टर्न घाट का, मतलब केवल वेस्टर्न घाट में ही पाया जाता है। ये फ्रॉग्स बहुत ही रेयर हैं, आसानी से पकड़ में नहीं आते। इसका रीजन ये है क्योंकि ये केवल पेड़ों पे रहते हैं, पॉइंट नंबर वन। और दूसरा, ये जो उनका ब्रीडिंग सीजन होता है उसमें कुछ हफ्तों के लिए ही बाहर आते हैं। ब्रीडिंग बिहेवियर भी इनका काफ़ी यूनिक है, बाकी फ्रॉग्स के उससे अलग। ये मानसून शुरू होने के पहले ही अपनी ब्रीडिंग जो है उसे स्टार्ट कर देते हैं मई महीने के आसपास। ये जून में अपने पीक पर होते हैं और मानसून के पहले जो इनका ब्रीडिंग पीरियड होता है वो समाप्त हो जाता है। ब्रीडिंग सीजन जब इनका खत्म होने वाला होता है तो उसके थोड़ा सा पहले ही जो फीमेल फ्रॉक्स होती हैं, मतलब जब स्टार्ट होने वाला होता है, ऑब्वियसली ये कहने का मतलब है, तो ये अपने मेल काउंटर पार्ट्स के साथ जमीन पर उतरते हैं फॉरेस्ट फ्लोर पे, वहाँ पे थोड़ा जमीन को खोद कर अंडे वगैरह देते हैं, सेते हैं, उसके बाद ये वापस पेड़ों पे हाई कनोपीज में चढ़ जाते हैं, तो मिलते नहीं हैं। और उसके बाद वो नेक्स्ट ब्रीडिंग पीरियड में ही वापस नीचे आते हैं। So that was all about Myristica swamp tree frog. I hope आपको समझ में आ गया होगा। आर्टिकल जो कि रेड सी टर्टल्स के बारे में है। टर्टल पॉपुलेशन जो रेड सी में है वो फीमेल नंबर्स अब बढ़ रहे हैं क्योंकि सी टेम्परेचर राइज हो रहा है। रिसर्चेस में ये पाया गया कि जब रेड सी का टेम्परेचर राइज हो जाए एक सर्टेन लिमिट के बाद, वो लिमिट है 29.2 डिग्री, उससे ज़्यादा टेम्परेचर हो जा रहा है तो जो मेल नंबर्स हैं वो गिरने लग रहे हैं, कम होने लग रहे हैं, और जो नए जीव पैदा हो रहे हैं, मतलब ये टर्टल के, वो फीमेल ज़्यादा हो रही हैं। ये स्टडी में पाया गया। देखिए रेड सी में आपको पाँच टर्टल की स्पीसीज मिलती हैं, green turtle, hawksbill turtle, loggerhead turtle, olive ridley turtle और लेदर बैक टर्टल। देखिए 50-50 रेशियो को मेंटेन करने के लिए मेल फीमेल के जो टेम्परेचर है वो 29.2 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहना चाहिए। अगर ये टेम्परेचर बढ़ जाता है तो जो हैचलिंग है, मतलब एग से जो बच्चे टर्टल के बाहर आते हैं, वो प्रीडोमिनेंटली फीमेल होने लगते हैं, ऐसा रिसर्चेस में आया है। और चूँकि टेम्परेचर जो है वो 29.2 डिग्री से बढ़ रहा है तो यहाँ पर अब फेमिनाइजेशन जो पॉपुलेशन का है वो स्टार्ट हो गया है रेड सी में। रेड सी में ये जो टर्टल की स्पीसीज हैं इनका आप स्टेटस भी देख लीजिए। आईयूसीएन का ग्रीन टर्टल का इंडेंजर्ड है, हॉक्सबिल का क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, लॉगर हेड का क्रिटिकली इंडेंजर्ड है, ऑलिव रिडले और लेदर बैक का वल्नरेबल है। ठीक है, हमारा जो अगला आर्टिकल है वो हाउबारा बस्टर्ड के बारे में है। पाकिस्तान ने अभी एक स्पेशल परमिट इशू किया है सऊदी अरेबिया के जो क्राउन प्रिंस हैं मोहम्मद बिन सलमान, उनके लिए और दो और मेंबर्स के लिए रॉयल फैमिली के, कि वो हंटिंग सेशन जो उनका 2021 का है वहाँ पर हाउबरा बस्टर्ड का शिकार कर सकते हैं, जो कि इंटरनेशनली प्रोटेक्टेड है। पाकिस्तान को ऐसा नहीं करना चाहिए, बट अब वो खेल खेल में ऐसा कर रहे हैं कि किसी वल्नरेबल जीव को मारने का परमिट दिया जा रहा है। हौबारा बस्टर्ड के बारे में बात करें तो बस्टर्ड ये बहुत ही लार्ज टेरेस्ट्रियल बर्ड्स होती हैं जिनकी कई सारी स्पीसीज पाई जाती हैं। इन्हें कुछ लार्जेस्ट फ्लाइंग बर्ड्स में से काउंट किया जाता है। इनकी दो स्पीसीज हैं हौबारा बस्टर्ड की, जिसे आईयूसीएन रिकॉग्नाइज करता है। एक स्पीसीज जो हमें मिलती है नॉर्थ अफ्रीका में और दूसरी है जो मिलती है एशिया में। एशियन हौबारा की बात करते हैं, ये एरिड क्लाइमेट में रहते हैं, मतलब रेगिस्तानी वाला इलाका है या सूखा जो इलाका है वहां पर। ये North East Asia, Central Asia, Middle East, Arabian Peninsula और सिनाई डेजर्ट जो इजिप्ट का इलाका है वहां तक पाए जाते हैं। देखिए ये स्प्रिंग में ब्रीडिंग करते हैं, उसके बाद ये माइग्रेट कर जाते हैं विंटर के समय में पाकिस्तान में, जो कि होपफुली कुछ का आखिरी विंटर होगा पाकिस्तान में, क्योंकि वहां उनका शिकार कर लिया जाएगा, अरेबियन पेनिनसुला में और साउथ वेस्ट एशिया में। आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है, खतरा पोचिंग से है, अनरेगुलेटेड हंटिंग से है और इनका नेचुरल हैबिटेट डिग्रेड हो रहा है। एक और ऐड कर सकते हैं, पाकिस्तान के स्पेशल परमिट से भी अब इनको खतरा हो गया है। ठीक है, तो देखते हैं जो हमारा अगला आर्टिकल है voluntary disclosure of exotic pets के बारे में है। पेट्स का मतलब होता है पालतू जीव, एग्जॉटिक का मतलब होता है कि किसी दूसरे देश से लाए गए जीव जो भारत में आ गए हैं। एग्जॉटिक का मतलब देखिए एक ये भी मीनिंग होती है कि अगर किसी प्लांट या एनिमल को उसके ओरिजिनल हैबिटेशन में से आप निकाल लें और कहीं पर उसे पालतू बना लें तो उसे भी एग्जॉटिक ही कहा जाता है। खैर अभी जो न्यूज आ रही है वो ऐसे जीवों को लेकर है जो दूसरे देशों से इंडिया में आ गए, उन्हें पालतू बनाया गया। कई सारे लोगों के पास ऐसे जीव हैं जिन्होंने इलीगल या बिना पेपर वर्क के भी अपने पास रखा हुआ है पालतू बनाकर। तो इलाहाबाद हाई कोर्ट ने अभी एक ऑर्डर को वेरीफाई किया था जिसमें उन्होंने ये कहा था कि अगर कोई व्यक्ति अपनी स्वेच्छा से December के पहले जो भी एग्जॉटिक पेट्स उनके पास हैं उनका रजिस्ट्रेशन करवाते हैं तो उनके खिलाफ कोई इन्वेस्टिगेशन, प्रोसिक्यूशन या कार्रवाई नहीं की जाएगी, चाहे उन्होंने उसे इलीगल तरीके से ही अपने पास क्यों ना रखा हो। कई सारे जीव ऐसे हैं जिन्हें आप नहीं रख सकते, पालतू नहीं बना सकते because वो वल्नरेबल हैं या फिर उनका जीवन, उनकी जो जाति है वो खतरे में है। तो अभी इसको लेकर एक प्ली सुप्रीम कोर्ट में की गई थी कि क्या ये सही है, तो सुप्रीम कोर्ट ने अपहेल्ड किया है कि ठीक है, एक मौका दिया जाना चाहिए कि जिन लोगों के पास ऐसे एनिमल्स हैं वो इस बात की इंफॉर्मेशन पब्लिक डोमेन में या जो कंसर्न अथॉरिटीज हैं उन तक पहुंचा दें, उनके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं होगी। Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने एक एडवाइजरी जारी की थी, one time voluntary disclosure amnesty scheme. एक बार की स्कीम थी कि बता दो अगर आपके पास कोई ऐसा जीव है तो। इसमें ओनर्स जो एग्जॉटिक जीवों को अपने पास रखे हुए हैं इलीगल तरीके से बिना डॉक्यूमेंट के, वो बता सकते हैं कि उनके पास कौन से जीव हैं।
जून से December के बीच में, और इसके एवज में उनके ऊपर कोई भी कार्रवाई नहीं की जाएगी, जबकि ऐसे जीवों को रखना या पालना इलीगल होता है। स्कीम में यह भी कहा गया कि इसके दो ऑब्जेक्टिव्स हैं। एक तो कई बार ऐसे जीवों से कुछ बीमारियाँ फैल जाती हैं जो जानवरों से इंसानों में आ जाती हैं। दूसरा, ऐसे जीव जो दूसरे देशों से इंपोर्ट करके इंडिया में लाए जा रहे हैं इलीगल ट्रेड के तौर पे और लोग उन्हें पालतू बना ले रहे हैं, उसे भी हमें रेगुलेट करना है, क्योंकि कई सारे जो स्पीसीज हैं वो खतरे में हैं। इससे हम जो एग्जॉटिक लाइव स्पीसीज हैं उनकी एक इन्वेंट्री भी बना पाएँगे और जो साइट्स के प्रावधान हैं उनके साथ कंप्लाई भी कर पाएँगे। साइट्स का फुल फॉर्म है convention on international trade in endangered species of wild fauna and flora. ये रेगुलेट करता है कि दुनिया में जो इंडेंजर्ड स्पीसीज हैं उनका पोचिंग ना हो, ट्रेड ना हो। ये जो एमनेस्टी स्कीम है ये एडवाइजरी ही थी, कोई कानून तो नहीं था, बट फिर भी एक छूट दे दी गई थी। एग्जॉटिक वाइल्ड लाइफ कौन सी इसमें कवर्ड है? तो देखिए साइट्स जो ये कन्वेंशन है इसमें कुछ अपेंडाइसिस हैं। तो अपेंडाइस जो अपेंडिक्स वन है, टू और थ्री है, इन तीनों में जिन जीवों के नाम हैं वो सब इस स्कीम में कवर्ड हैं। 1972 का जो हमारा वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें जिन जीवों के नाम है वो इसमें कवर्ड नहीं है। एक और भी ध्यान देने वाली बात है कि इसमें एग्जॉटिक बर्ड्स का जिक्र नहीं किया गया है इस स्कीम में, केवल जो जानवर हैं उनकी बात की गई है। डिस्क्लोजर का प्रोसेस ये है कि मिनिस्ट्री ने अभी एक परिवेश पोर्टल बनाया है, वहाँ पर कोई भी जो ओनर है वो जा सकता है उस पोर्टल के ऊपर और चीफ वाइल्ड लाइफ वार्डन को जो कंसर्न स्टेट या यूटी के हैं उनको जानकारी दे सकता है कि मेरे पास ये एग्जॉटिक एनिमल है। उसके बाद उस एनिमल का फिजिकल वेरिफिकेशन भी किया जाएगा। तो ये पूरा आर्टिकल हमने यहाँ पे कवर किया। इसके बाद हम साइट्स के बारे में भी थोड़ी जानकारी इकट्ठा कर लेते हैं। देखिए साइट्स एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जो इस बात को इंश्योर करता है कि दुनिया में जो इंडेंजर्ड प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं या बाकी जो भी प्लांट्स एंड एनिमल्स हैं उनके कमर्शियल ट्रेड को रेगुलेट किया जाए, रिस्ट्रिक्ट किया जाए, ताकि ऐसे एनिमल्स से अगर कोई फूड, क्लोथिंग, मेडिसिन या फिर कोई स्मृति चिन्ह वगैरह भी बनाए जा रहे हैं तो उसको भी रोक दिया जाता है ताकि ऐसे जीवों को या फिर पौधों को बचाया जा सके। इस एग्रीमेंट को मार्च तीन 1973 को साइन किया गया था। दैट्स वाई मार्च थ्री को हम वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे के रूप में भी सेलिब्रेट करते हैं। इसे एडमिनिस्टर करता है UNEP, United Nations Environment Programme. Secretariat इसका स्विट्जरलैंड में है। ये जो एग्रीमेंट है लीगली बाइंडिंग है, जो भी पार्टीज ने इनको इसको साइन किया है उन्हें अपने यहाँ कानून बनाकर इस चीज को इंप्लीमेंट करना ही होगा। ठीक है। अपेंडाइस, अपेंडिक्स वन, टू और थ्री जो साइट्स का है उसमें 5950 स्पीसीज हैं जिनको प्रोटेक्ट किया गया है ताकि इनका एक्सप्लॉयटेशन ना हो।
अगला आर्टिकल वाटर इंपैक्ट समिट के बारे में है। इंडिया वाटर इंपैक्ट समिट जो है उसमें कई सारे एक्सपर्ट्स आए जो अब्रॉड से भी हैं। पानी को कैसे कंजर्व किया जाए इस बात को लेकर बातचीत हुई। इसे ऑर्गेनाइज किया गया है national mission for clean Ganga ने और
इसमें उन्हें मदद मिली है Centre for Ganga River Basin Management and Studies C Ganga के द्वारा। C Ganga is a kind of think tank. Objective क्या था? ऑब्जेक्टिव ये था कि जो कई सारे स्टेक होल्डर्स हैं हम उन्हें एक साथ लेकर आएं, डिस्कस, डिबेट और कोई मॉडल सोल्यूशन डेवलप करें ताकि इंडिया में जो वाटर रिलेटेड इश्यूज हैं हम उस पर कोई सोल्यूशन ड्रॉ कर सकें। थीम इस बार रही earth Ganga, river conservation, synchronised development. देखिए थीम तो यूपीएससी नहीं पूछती है। इसी दौरान देखिए एक जो Norwegian Institute of Bio Economy Research है उन्होंने एक एमओयू साइन किया है सी गंगा के साथ। ये National Mission for Clean Ganga का ही एक थिंक टैंक है, एज I told you. उद्देश्य यह है कि जो नदियों में स्लज होता है, सेडिमेंट्स होते हैं, गाद होती है, उसका मैनेजमेंट हम कैसे करें, इस बात को लेकर ये पूरा एमओयू साइन हुआ है। National Mission for Clean Ganga के बारे में बात करते हैं। ये National Council for Rejuvenation Protection and Management of River Ganga, जिसे आप शॉर्ट में नेशनल गंगा काउंसिल कहते हैं, उसी की एक इंप्लीमेंटेशन विंग है। तो नेशनल गंगा काउंसिल की इंप्लीमेंटेशन विंग है National Mission for Clean Ganga. इसे 2011 में स्टैब्लिश किया गया था। ये एक रजिस्टर्ड Society है, Society रजिस्ट्रेशन एक्ट ऑफ 1860 के तहत। अब बात करते हैं उस थिंक टैंक के बारे में, यानी कि सी गंगा के बारे में। इसे आईआईटी कानपुर में 2016 में स्टैब्लिश किया गया। ये सेंटर ऑफ एक्सीलेंस रहेगा, डेटा कलेक्शन वगैरह यही करेगा। जो नॉलेज इंफॉर्मेशन क्रिएट करना है, डिसेमिनेट करना है रिवर गंगा बेसिन के डेवलपमेंट के लिए, वो यही करेंगे। हमारा अगला आर्टिकल हिमालयन ट्रिलियम के बारे में है। हिमालयन ट्रिलियम एक कॉमन हर्ब है जो कि हिमालयाज में पाई जाती है। अभी हाल ही में आईयूसीएन ने इसे इंडेंजर्ड डिक्लेयर कर दिया। क्यों डिक्लेयर कर दिया? क्योंकि कुछ समय तक लोगों को पता नहीं था कि ये बड़े काम की चीज है, लेकिन जब जैसे ही लोगों को पता चला कि ये बहुत काम की चीज है और ये एक मेडिसिनल हर्ब है, तो इसको बहुत तेजी से एक्सप्लॉइट किए जाने लगा और इसकी कीमत मार्केट में बहुत ज्यादा बढ़ती चली गई। लगभग पंद्रह हजार रुपए पर केजी के आसपास, पंद्रह से बीस हजार रुपए के आसपास इसकी कीमत हो गई पर केजी में। और उसके बाद ये मोस्ट ट्रेडेड कमर्शियल प्लांट बन गया because of its high medicinal quality. ये टेम्परेट और सब अल्पाइन जोन्स में मिलता है 2400 से 4000 मीटर की ऊंचाई पर। ये इंडिया, भूटान, नेपाल, चाइना, अफगानिस्तान और पाकिस्तान में आपको दिख जाएगा। इंडिया में चार स्टेट में मिलेगा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, सिक्किम और उत्तराखंड। इसे नाग छतरी भी कहा जाता है लोकल एरियाज में। इसकी ऊंचाई 15 से 20 सेंटीमीटर होती है। अब इतने काम का ये क्यों है? इसका इस्तेमाल कई तरीके से किया जा सकता है। पेचिस, घाव, फोड़े, इन्फ्लेमेशन, घाव बहुत खराब हो जाए तब, इवन मेंस्ट्रुअल और सेक्सुअल डिसऑर्डर्स में भी इसका इस्तेमाल हो सकता है। अभी हाल के रिसर्चेस में ये पता चला कि इसे एंटी कैंसर और एंटी एजिंग एजेंट के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। मतलब ये जो त्वचा है उसे सही रखेगा, आप की एज बढ़ेगी लेकिन दिखेगी नहीं। तो ऐसी ऐसा अगर कोई प्लांट है तो डेफिनेटली उसका एक्सप्लॉयटेशन होगा, लेकिन अब इसे प्रिजर्व करने की जरूरत है। आखिर ये इतना तेजी से डिक्लाइन क्यों कर रहा है? एक्सप्लॉयटेशन काफी ज्यादा हो रहा है, एज we know इसकी कमर्शियल वैल्यू बहुत ज्यादा बढ़ गई है, इसकी लाइफ साइकिल लॉन्ग है, मतलब इसको पूरा तैयार होने में समय लगता है, इसका सीड डिस्पर्सल बहुत वीक है, बहुत तेजी से फैल नहीं पाता, और हाई मेडिसिनल क्वालिटी है तो ट्रेडिंग के लिए भी वल्नरेबल हो गया है। I hope ये आपको समझ में आ गया होगा।
जो हमारा अगला आर्टिकल है वो लेपर्ड्स के स्टेटस को लेकर जो एक रिपोर्ट है 2018 की, जिसकी डिटेल्स अभी पब्लिक की गई है, उसके बारे में है। अच्छी खबर है, 2014 के कंपैरिजन में यानी कि महज चार सालों में लेपर्ड के नंबर 62% बढ़ गए हैं। ये नंबर्स राइट now सबसे ज़्यादा मध्य प्रदेश में है, देन कर्नाटका, महाराष्ट्र, तमिलनाडु, छत्तीसगढ़ और उत्तर प्रदेश। ये डिटेल्स आपको यहाँ पर भी मिलेंगी। अभी हाल ही में एक रिपोर्ट पब्लिक की गई, status of leopards in India 2018। ये वैसे रिपोर्ट तो 2018 की है, डिटेल्स अभी आई है। Ministry of Environment Forest and Climate Change की ये रिपोर्ट है। इसमें 60% इंक्रीज को मेंशन किया गया है 2014 के कंपैरिजन में, और जहां 2014 में लेपर्ड्स की संख्या महज 8000 थी, वो बढ़ के अब 12,852 हो गई है। यहाँ पर नंबर्स बताए गए हैं, मध्य प्रदेश 3421, नंबर्स इंपॉर्टेंट नहीं है, सीक्वेंस में पता रहे कि हाँ मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है, देन कर्नाटका, देन महाराष्ट्र, तो भी सही है। पिक्चराइज कर लीजिए, मध्य प्रदेश, उसके बाद सीधा साउथ में जाइए कर्नाटका, फिर यहाँ पर ईस्ट में जाइए महाराष्ट्र, तो ऐसे याद रह जाएगा। रीजन वाइज डिस्ट्रीब्यूशन देखेंगे तो सेंट्रल और ईस्टर्न घाट में हाईएस्ट नंबर मिलेगा 8000 अप्रॉक्स। वेस्टर्न घाट में फिर उसके बाद then Shivalik and Gangetic plain, north east hills में भी 141 लेपर्ड्स मिल जाएंगे। कैसे पता किया कि कितने कहाँ पर हैं? इसके लिए कैमरा ट्रैपिंग की जाती है, कैमराज इंस्टॉल कर दिए जाते हैं और हम नंबर्स काउंट करते हैं। सैटेलाइट इमेजिंग भी किया जाता है और फील्ड वर्क, मतलब फील्ड में भी जाके काउंटिंग करवाई जाती है, जो एनटीसी है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, उनके मेंबर्स के द्वारा। कैसे खतरा है लेपर्ड्स को? फॉरेस्ट का एरिया लगातार कम हो रहा है, उनका हैबिटेट कम होगा तो डेफिनेटली उन्हें लॉस होगा और उनकी संख्या घटेगी। कई बार ह्यूमन लेपर्ड कॉन्फ्लिक्ट भी होता है जिसमें इंसानों के द्वारा लेपर्ड को मार दिया जाता है और कई बार इनको पोचिंग के दौरान भी मार दिया जाता है, शिकार कर लिया जाता है। लेपर्ड का साइंटिफिक नेम पैंथेरा पार्डस है। आईयूसीएन स्टेटस वल्नरेबल है, साइट्स के अपेंडिक्स 1 में मिलेगा। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 के शेड्यूल 1 में मिलेगा, मतलब कि हाईएस्ट लेवल ऑफ प्रोटेक्शन आपको यहाँ पर दिखेगा। 9 सब स्पीसीज है लेपर्ड की, जो कि हमें अफ्रीका और एशिया में डिस्ट्रीब्यूटेड दिखेंगी। Wild life institute of India के बारे में बात करते हैं। ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूशन है ये, ministry of environment forest and climate change के तहत काम करता है। एस्टैब्लिश किया गया था इसे 1982 में, हेडक्वार्टर उत्तराखंड के देहरादून में है। काम क्या करते हैं? ट्रेनिंग प्रोग्राम्स वगैरह रन करवा देते हैं, academic course, wild life research के संबंध में कुछ एडवाइजरी वगैरह भी जारी करते हैं। एनटीसीए की बात करते हैं, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी।
स्टैचुरी बॉडी है, मतलब इसके लिए कोई कानून होगा जिसके तहत इसे बनाया गया होगा। तो देखिए कानून तो वही पुराना वाला ही है, लेकिन उसमें अमेंडमेंट किया गया था। कानून है wild life protection act of 1972, इसे स्टैब्लिश किया गया था 2005 में। अब आपको यहाँ पर 2005 और 2006 में वेरिएशन दिख रहा है। एक्चुअली में 2005 के December में इसे स्टैब्लिश किया गया था और उसके बाद 2006 में अमेंडमेंट करके 1972 के इस एक्ट में इसे स्टैचुरी स्टेटस दे दिया गया। हमारा अगला article firefly bird diverters for great Indian bustard के बारे में है। फायरफ्लाई जुगनू को बोलते हैं। मिनिस्ट्री ऑफ Environment ने वाइल्ड लाइफ कंजर्वेशन Society के साथ मिलकर एक यूनिक इनिशिएटिव लिया है। काफ़ी बढ़िया इनिशिएटिव है। फायरफ्लाई बर्ड डाइवर्टर, नाम से स्पष्ट है कि जुगनू जैसा कुछ होगा जो बर्ड्स को डाइवर्ट कर देगा। यहाँ पर जिस बर्ड को टारगेट किया जा रहा है वो है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, जिनकी संख्या दिन ब दिन कम होती जा रही है। इनकी संख्या में कमी आने का एक महत्वपूर्ण कारण उड़ते वक्त इनके द्वारा हाईटेंशन तारों से टकरा जाना है। जो बिजली के तार होते हैं कई बार ये इनसे टकरा जाते हैं, जिस वजह से इनकी मौत हो जाती है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की पॉपुलेशन काफ़ी कम है, तो ऐसे एरियाज जहां पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड रहते हैं वहां पर जो तार हैं, हाईटेंशन तार जहां पर बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी का फ्लो होता है, वहां पर इस तरीके के कुछ टैग्स लटका दिए जाएंगे जो कि फॉस्फोरेसेंट नेचर के होंगे। फॉस्फोरेसेंट एक प्रोसेस है जिसमें कुछ ऐसा मटेरियल डेवलप कर लिया जाता है केमिकल कंपाउंड से जो सनलाइट को एब्जॉर्ब कर लेता है, और सनलाइट को एब्जॉर्ब करने के बाद वो 10 से 12 घंटे तक उस लाइट से चमकता रहता है। अब 10 से 12 घंटे अगर कोई चीज़ सनलाइट से चमक रही है तो इस इंटरवल के बाद वापस से सनलाइट आ ही जाती है, तो मतलब ऑल the time चमकता रहता है। इससे रात में जो ग्रेट इंडियन बस्टर्ड्स हैं वो आसानी से इसको देखकर अपना रास्ता डाइवर्ट कर सकते हैं। 50 मीटर के डिस्टेंस से ही वो आइडेंटिफाई कर लेंगे कि कुछ तो है जो चमक रहा है। इस तरीके से तारों के बीच में से लटका दिया जाएगा। एक तार में इनकी डिस्टेंस 20 मीटर रखी जाती है, लेकिन कुछ ऐसे सेट की जाती है कि एक के बीच में, एक से दूसरे के बीच में डिस्टेंस महज 5 मीटर की ही होती है। अब इससे दूर से ही ये दिख जाता है इन बर्ड्स को और वो अपना रास्ता बदल लेते हैं। कुछ चमकता हुआ दिखेगा तो ऑब्वियसली डाइवर्ट कर लेंगे अपना पाथ। फायरफ्लाइज नाम इसीलिए रखा गया है क्योंकि ये दूर से फायरफ्लाइज की तरह ही चमकते हुए दिखेंगे, जुगनू की तरह। इवन IUCN SSC ने भी इसका समर्थन किया। IUCN International Union for Conservation of Nature Species Survival Commission, जो कि इसका बस्टर्ड स्पेशलिस्ट ग्रुप था, उन्होंने कहा ये बहुत बढ़िया काम किया गया है बस्टर्ड्स को बचाने के लिए। ये पोखरन तहसील में राजस्थान के इंस्टॉल किया गया है क्योंकि वहां पर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड की जो संख्या है वो काफी ज्यादा है।
ग्रेट इंडियन बस्टर्ड अभी तक आपको एक आइडिया लगी गया होगा कि एक पक्षी है, हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड है, काफ़ी भारी होता है, लगभग 15 केजी तक का, और उड़ने में कैपेबल होता है। अपने साइज की वजह से ये शुतुरमुर्ग की तरह दिखते हैं, लेकिन ये उड़ सकते हैं, शुतुरमुर्ग उड़ नहीं सकता। ये ड्राई ग्रास लैंड या स्क्रब लैंड में रहना पसंद करते हैं। इंडियन सब कॉन्टिनेंट के एंडेमिक हैं, भारत और पाकिस्तान के कुछ हिस्सों में मिल जाते हैं। राजस्थान में डिजर्ट नेशनल पार्क में, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटका और आंध्र प्रदेश में आपको मिल जाएंगे और पाकिस्तान के कुछ हिस्सों में मिलेंगे। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड है। Indian wild life protection act of 1972 के शेड्यूल 1 में है और साइट्स के भी अपेंडिक्स 1 में है। हाईएस्ट लेवल का प्रोटेक्शन इनको दिया गया है। कई बार इंफ्रास्ट्रक्चर से इनका कोलिजन होता है, जिसकी वजह से इनको थ्रेट है, particularly power lines, wind turbines, और ग्रासलैंड या इनका जो हैबिटेट है वो भी इरोड हो रहा है, इस वजह से भी इनके जो नंबर्स हैं वो लगातार कम हो रहे हैं। कुछ information project great Indian bustard के बारे में। इसे राजस्थान की सरकार ने लॉन्च किया था ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को प्रोटेक्ट करने के लिए। राजस्थान में लोकली इसे गोदावन भी कहा जाता है। इसके अलावा इसे सोहन चिड़िया भी कहा जाता है। अब बात कर लेते हैं आईयूसीएन स्पीसीज सर्वाइवल कमीशन के बारे में। देखिए, ये साइंस बेस्ड नेटवर्क है, इसमें 9000 से ज़्यादा वॉलंटियर्स हैं जो लगभग हर देश से आते हैं। इनका उद्देश्य ये है कि हम वाइल्ड लाइफ को इस तरीके से कंजर्व करें, प्रिजर्व करें कि जो अर्थ है वहाँ पर डाइव-, जो हमारी डाइवर्सिटी है उसका लॉस ना हो। देखिए, यहाँ पर आपको कुछ बहुत ही खूबसूरत फ्लावर्स दिख रहे होंगे। ये क्या है? ये ऑर्चिड्स हैं। ऑर्चिड्स या ऑर्किड्स ये अपनी खूबसूरती, अपनी डेलिकेसी एंड ब्यूटी के लिए जाने जाते हैं। लेकिन एक बहुत ही खूबसूरत सा गाना है बॉलीवुड का, जो जितना बदनाम हुआ है उसका उतना नाम हुआ है। ये बातें हम कर क्यों रहे हैं? क्योंकि अभी हाल ही में एक अगलीएस्ट ऑर्चिड को डिस्कवर किया गया है, जिसको नाम दिया गया है गैस्ट्रोडिया एग्निसेलस। इसे दुनिया का अगलीएस्ट ऑर्चिड कहा गया है। आप इसको इस इमेज में देख सकते हैं। ऑर्चिड जो अपनी खूबसूरती के लिए जाने जाते हैं, यहां पर उनका एक दूसरा रूप है, that is the beauty of God's creation. ये मेडागास्कर के फॉरेस्ट रीजन में मिले हैं। ये फंगीज पर फीड करते हैं क्योंकि इनमें पत्तियां नहीं होती। पत्तियां नहीं है तो फोटोसिंथेसिस कर नहीं पाएंगे, तो खाना कैसे मिलेगा? तो जो फंगीज होते हैं वही जो कुछ खाना वगैरह फोटोसिंथेसिस से क्रिएट करते हैं वही इसे खाते भी हैं। देखिए, ये थ्रेटेंड स्पीसीज के रूप में एसेस किया गया है। इसको थोड़ा बहुत प्रोटेक्शन मिला हुआ है क्योंकि ये नेशनल पार्क में लोकेटेड है। तो आपको इस ऑर्चिड के बारे में जानकारी मिल गई है।
अगर आप मेडागास्कर की जानकारी लेना चाहें तो ये एक आइलैंड कंट्री है जो कि इंडियन ओशन में सिचुएटेड है, अफ्रीका के थोड़ा नज़दीक है। स्टिल ये अफ्रीका के ईस्ट कोस्ट से 400 किलोमीटर के डिस्टेंस पर है। ये दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा आइलैंड देश है। फर्स्ट ऑब्वियसली ग्रीनलैंड है। हमारा अगला article Pobitora wild life sanctuary के बारे में है। पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में जो कैटल रियरिंग हो रही है उसकी वजह से वन हॉर्न राइनोज को काफ़ी ज़्यादा दिक्कत हो रही है, ऐसा अभी एक रिपोर्ट में निकल के आया है। क्योंकि आसाम में ये जो पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वहाँ पर तीन वन हॉर्न राइनोज की मौत हुई। पोस्टमार्टम में पहले तो कुछ डिस्क्लोज नहीं किया गया, बाद में पता चला कि जो उनका पेट का हिस्सा था उसमें कई सारे वॉर्म्स पाए गए और ये इस चीज़ का इंडिकेशन थे क्योंकि उनमें न्यूट्रिशन की कमी थी, इस वजह से ये पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी न्यूज़ में आई है। लोकेशन आपको ब्रह्मपुत्रा रिवर के किनारे मिलेगा, आसाम के मोरीगांव डिस्ट्रिक्ट में। ये हाईएस्ट डेंसिटी वाला रीजन है जहां पर one horn, one horn rhinos पाए जाते हैं, मतलब बहुत कम एरिया में ज़्यादा वन हॉर्न राइनोज। अगर आप नंबर्स के हिसाब से बात करेंगे तो सेकंड हाईएस्ट है, क्योंकि जो पहला है वो काजीरंगा नेशनल पार्क है। अब यहाँ पर आप देखें तो इसे कई बार मिनी काजीरंगा भी कहा जाता है, क्योंकि काजीरंगा से काफ़ी ज़्यादा मिलता जुलता है इसका लैंडस्केप और वेजिटेशन है पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का। 1987 में इसे wild life wild life sanctuary declare किया गया था। यहाँ पर हमें इंडेंजर्ड वन हॉर्न राइनोज मिल जाते हैं, कुछ और भी मैमल्स मिलते हैं like leopards, leopard cat, fishing cat, jungle cat, feral buffalo, wild pigs, Chinese pangolin, ये सब भी यहाँ मिल जाते हैं। ये इंपॉर्टेंट बर्ड एरिया भी है, 2000 से ज़्यादा माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ पर आती हैं, कई सारे रेप्टाइल्स भी दिखेंगे आपको। जो पोबितोरा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का बहुत बड़ा हिस्सा है वो वाटर बॉडी से कवर्ड है अप्रॉक्सीमेटली, अ, 25%। एक इन्वेजिव एक्वेटिक प्लांट है वाटर हाइसिंथ, जो यहाँ पे काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट करता है, पूरी वाटर बॉडी को कवर कर लेता है, इससे वाटर बॉडी खराब हो जाती है। अब यहाँ पर 5 नेशनल पार्क आसाम में है, डिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क, काजीरंगा, मानस, नामेरी और राजीव गांधी ओरंग नेशनल पार्क। अगला आर्टिकल है वो सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स के बारे में है। इंडिया ने अभी अपना forty second Ramsar site declare कर दिया है यूनियन टेरिटरी ऑफ लद्दाख में, उसका नाम है सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स। अब सोकार वेटलैंड कॉम्प्लेक्स का मतलब ये है कि एक बहुत बड़ा एरिया है जिसमें टोटल 2 लेक्स कवर होती हैं, उनके आसपास का जो एडजॉइनिंग एरिया है वो कवर हो जाता है, तो कंबाइंड करके इस पूरे एरिया को वेटलैंड कॉम्प्लेक्स कह दिया गया है। सोकार बेसिन ये एक हाई एल्टीट्यूड वेटलैंड कॉम्प्लेक्स है। दो प्रिंसिपल वाटर बॉडीज आपको यहाँ पर मिलेंगी, एक तो है स्टार सापुक सो। देखिए सो एक तिब्बतियन वर्ड है जिसका मतलब ही होता है लेक, तो सो लगा है मतलब कि लेक है, ठीक है, तो स्टार सापुक सो, और दूसरा है सोकार। तो सोकार जिसके नाम पर इस कॉम्प्लेक्स का नाम रखा गया है, सोकार कंपेरेटिवली बड़ा है और स्टार सापुक सो जो है वो कंपेरेटिवली छोटा है। स्टार सापुक सो जो है एक फ्रेश वाटर लेक है, जबकि सोकार लेक हाइपर सलाइन है, मतलब बहुत ज्यादा सलाइन है, जो कि चांगथांग रीजन लद्दाख का है, वहां पर ये आपको मिलेगा। तो सबसे पहले चांगथांग रीजन आप देख लीजिए, ये लद्दाख यूटी है, इसके साउथ में ये चांगथांग रीजन है, यहीं पर आपको ये दोनों लेक्स मिलेंगी। लेक की लोकेशन देखिए, ये सोकार लेक है जो कि हाइपरसलाइन है, कंपेरेटिवली बड़ा है, और नीचे स्टार सापुक सो है जो कि कंपेरेटिवली छोटा है लेकिन फ्रेश वाटर है। ये पूरा एरिया आसपास का एडजॉइनिंग एरिया, ये मिलाकर ये पूरा कॉम्प्लेक्स बनता है जिसे सोकार कॉम्प्लेक्स कहा जाता है। अब ये इंडिया का फोर्टी सेकेंड रामसार साइट बन चुका है। सोकार इसका मतलब होता है व्हाइट लेक, चूंकि हाइपरसलाइन है तो जब पानी इवेपोरेट हो जाता है तो सफेद रंग का दिखता है। अगर हम बर्ड एरिया के पर्सपेक्टिव से बात करें तो इंटरनेशनल, ये जो बर्ड लाइफ इंटरनेशनल है, इन्होंने इसे ए वन कैटेगरी में डिक्लेयर किया है। चूंकि सेंट्रल एशियन फ्लाईवे में आता है, कई सारी माइग्रेटरी बर्ड्स यहाँ पर रुकती हैं, जो बहुत इंपॉर्टेंट है, that is black necked crane. ये आप इमेज में इसे देख सकते हैं। इसके अलावा कुछ और भी बर्ड्स हैं, those are great crested grebe, bar headed geese, ruddy shelduck, brown headed headed gull, lesser sand plover और भी कई सारी बर्ड के स्पीसीज हैं। डेफिनेटली ये सारे नाम आपको याद नहीं रहेंगे। रामसर कन्वेंशन की बात करें तो इंटरगवर्नमेंटल ट्रीटी है, 1971 में साइन की गई थी ताकि जो वेटलैंड वाला एरिया है उसे हम बचा सके। रामसार ईरान की एक सिटी है, वहीं पर साइन की गई थी, इसीलिए इसे रामसार कन्वेंशन कहते हैं। इंडिया में ये फोर्स में आया फर्स्ट फरवरी 1982 को। अब देखिए, ये उद्देश्य इस कन्वेंशन का ये है कि लोकल, नेशनल और इंटरनेशनल एक्शंस के असिस्टेंस और कोऑपरेशन के माध्यम से जो दुनिया भर में वेटलैंड्स हैं उनको प्रिजर्व किया जाए और प्रोटेक्ट किया जाए। अगर कोई भी ऐसा वेटलैंड है जिसे रामसार साइट उस पार्टिकुलर कंट्री ने डिक्लेयर किया है, एट द सेम टाइम ऐसा भी महसूस हो रहा है कि उसके इकोलॉजिकल कैरेक्टर में या तो चेंज हो रहा है या हो चुका है या हो सकता है, किसी भी वजह से, टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट की वजह से, पोल्यूशन की वजह से या फिर ह्यूमन इंटरफेरेंस की वजह से, तो ऐसे वेटलैंड को मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में डाल दिया जाता है। मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड ये लिस्ट है इंटरनेशनल लेवल पे कंसर्न वाले वेटलैंड्स की। इंडिया के तीन ऐसे वेटलैंड्स को इसमें रखा गया था मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में। उसके बाद इंटरनेशनल अटेंशन दिया जाता है, असिस्टेंस दिया जाता है ताकि उन्हें रिकवर किया जा सके। Keoladeo national park, Loktak lake, Keoladeo national park in Rajasthan, Loktak lake in Manipur, ये राइट now मॉन्ट्रेक्स रिकॉर्ड में है। चिल्का लेक को भी रखा गया था बट बाद में इसे निकाल लिया गया, यहां पर जो सिचुएशन थी वो इंप्रूव हो गई। देखिए, सो मोरीरी के बारे में बात करते हैं। सो मोरीरी जो लेक है वो आपको सोकार के साउथ में मिलेगा, इनफैक्ट लद्दाख के साउथ के रीजन में मिलेगा। ये ऑलरेडी एक रामसार साइट है। ये माउंटेन लेक है जो चांगथांग प्लेटू है लद्दाख का, वहीं पर मिलेगा। 2002 में ही इसे लिस्ट में रामसार कन्वेंशन के तहत जो रामसार वेटलैंड साइट्स होती हैं उसमें डिक्लेयर कर दिया गया था। लोकेशन आप मैप में देख सकते हैं, ये सो मोरीरी है।
यहाँ पर जिसकी हम बात कर रहे हैं, और ये है सोकार जिसके बारे में अभी तक हमारी बात चल रही थी, ये एरिया यहाँ पर।
Article B B X eleven gene के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? अभी हाल ही में Indian Institute of Science Education and Research ने एक नए जीन को रिकॉग्नाइज किया। इस जीन को नाम दिया गया बी बी एक्स इलेवन। ये जो जीन है ये किसी भी पौधे में जो पत्तियां होती हैं उनकी ग्रीनिंग को फैसिलिटेट करता है, यानी कि बढ़ाता है या उसे मेंटेन करता है। अब जो पौधा होता है उसकी ग्रीनरी क्लोरोफिल की वजह से होती है, ये हमने बचपन से पढ़ा है। लेकिन क्लोरोफिल किसी भी पौधे में बनने से पहले एक और इमीडिएट कंपोनेंट तैयार होता है जिसे प्रोटोक्लोरोफिलाइट कहा जाता है। प्रोटोक्लोरोफिलाइट इस बात को डिटरमाइन करता है कि पौधे में जो ग्रीन पिगमेंट है वो कितना ज्यादा होगा। अब प्रोटोक्लोरोफिलाइट इसकी जो मात्रा है उसे रेगुलेट करने में इस जीन का बहुत वाइटल रोल होता है, बी बी एक्स इलेवन। इस चीज को और विस्तार से समझते हैं। देखिए, जो क्लोरोफिल है वो किसी भी प्लांट में बनने में एक बहुत ही लेंदी और मल्टी स्टेप प्रोसेस तैयार होता है या लगता है। एग्जाम्पल के तौर पे जब एक बीज पौधे में परिवर्तित होता है तो पहले वो जमीन के अंदर होता है। जमीन के अंदर जब वो मिट्टी में होता है तो तुरंत ही उसमें क्लोरोफिल रिक्वायर्ड होगा, तभी वो अपनी खुद की ग्रोथ को स्टार्ट कर पाएगा। पौधे के जमीन के अंदर होने पर क्लोरोफिल कुछ काम कर नहीं पाएगा। तो क्लोरोफिल के बनने से पहले उसका एक प्रिकर्सर बनता है जिसे प्रोटोक्लोरोफिलाइट कहा जाता है। यह डार्क में ही तैयार हो जाता है। इनफैक्ट अगर आप ब्लू लाइट इसके ऊपर डालें तो ये लाल कलर में ग्लो करता है। इसके बाद जैसे ही जो प्लांट है वो सॉइल के ऊपर आता है तो जो लाइट डिपेंडेंट एंजाइम्स होते हैं वो इसी प्रोटोक्लोरोफिलाइट को क्लोरोफिल में कन्वर्ट कर देते हैं, और ये क्लोरोफिल उसके बाद सनरेज का इस्तेमाल करके प्लांट के लिए भोजन बनाना या फूड तैयार करना शुरू कर देता है। अगर ये प्रोटोक्लोरोफिलाइट अधिक मात्रा में बन जाए, अगर कम मात्रा में बनेगा तो क्लोरोफिल कम रह जाएगा, जिससे पौधे अपना खाना अच्छी तरीके से नहीं बना पाएंगे, न्यूट्रिशनल लैक हो जाएगी, कमी हो जाएगी। और अगर ये प्रोटोक्लोरोफिलाइट ज्यादा हो जाए तो इससे जो पौधे हैं वो ज्यादा सनरेज एक्सेप्ट करने लगेंगे, जिसकी वजह से फोटो ब्लीचिंग हो सकती है। पौधों का पत्तों का जो कलर है वो फेड होने लगेगा, इसे फेडिंग भी कहा जाता है।
तो दोनों ही अच्छा नहीं है, अति सर्वत्र वर्जयेत। ना तो फोटो प्रोटो क्लोरोफिलाइट का ज्यादा होना अच्छा है, ना कम होना अच्छा है। तो ये उतनी ही मात्रा में रहे जितना रिक्वायर्ड है। ये काम ये बी बी एक्स इलेवन जीन करता है। इसके बारे में अभी तक हमें जानकारी नहीं थी, लेकिन अब है। इसीलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है ये जीन, क्योंकि ये डिटरमाइन करता है कि कितनी मात्रा रहेगी प्रोटोफ्लोरोक्लोराइड की। अगर ये कम है तो पौधा ग्रीन नहीं होगा, सनलाइट को हार्वेस्ट नहीं कर पाएगा। इसकी सिग्निफिकेंस क्या है स्टडी की, काफी इंपॉर्टेंट इंप्लीकेशंस होंगे एग्रीकल्चर सेक्टर में। इंडिया चूंकि एक ट्रॉपिकल कंट्री है, तो प्लांट ग्रोथ को ऑप्टिमाइज करने के लिए अब हमें पता है कि अगर कोई प्लांट स्ट्रेसफुल कंडीशन में है या क्लाइमेट चेंज काफी तेजी से हो रहा है, तो उसके इंप्लीकेशंस को हैंडल करने के लिए हम इस जीन का इस्तेमाल कर सकते हैं अलग-अलग तरीके से रिसर्चेस में। तो काफी बढ़िया डिस्कवरी है ये। अब जो हमारा अगला आर्टिकल है वो सतकोसिया टाइगर रिजर्व के बारे में है। अभी हाल ही में एनटीसीए ने, एनटीसीए का मतलब क्या है, नेशनल टाइगर कंजर्वेशन अथॉरिटी, उन्होंने उड़ीसा से ये कहा कि आप एक स्टेटस रिपोर्ट दीजिए कि जो टूरिज्म इंडस्ट्री है उसने सतकोसिया टाइगर रिजर्व में कितना बुरा प्रभाव डाला है। बात करते हैं सतकोसिया टाइगर रिजर्व के बारे में। देखिए, इसमें आसपास की दो सेंचुरीज का जो एरिया है सेंट्रल उड़ीसा का, वो कंबाइंड हो जाता है, सतकोसिया गॉर्ज सेंचुरी और बैसीपल्ली सेंचुरी। वो 2007 में इसे सतकोसिया टाइगर रिजर्व के रूप में नोटिफाई किया गया। लोकेशन की बात करें तो उड़ीसा के अंगुल डिस्ट्रिक्ट में आपको मिलेगा। महानदी जो रिवर है वो 22 किलोमीटर का गॉर्ज बनाती है ईस्टर्न घाट के माउंटेन में, जो यहीं से होकर गुजरता है। अब यहां पर देखिए महानदी एलिफेंट रिजर्व जो है वो भी इसके हिस्से में आ जाता है। ये एक ट्रांजिशन जोन में पड़ता है, छोटा नागपुर प्लेटू और डेक्कन प्लेटू का जो ट्रांजिशन जोन है उसके रीजन में ये आपको मिलेगा। तो दोनों ही लोकेशन का जो एक एंडेमिक लाइफ फॉर्म्स होते हैं वो आपको यहाँ पे मिल जाएंगे, फ्लोरा और फौना। क्या मिलते हैं वहां पर? तो most moist deciduous forest, dry deciduous forest और साल फॉरेस्ट भी यहाँ पर देखने को आपको मिल जाएंगे। अगर आप बात करें जीवों की तो tiger, leopard, elephant, gaur, chausingha, sloth bear, wild dog, कई सारी माइग्रेटरी बर्ड्स और रेप्टिलियन स्पीसीज आपको यहाँ पे मिलेंगी। प्रोटेक्टेड एरियाज जो उड़ीसा में है, नेशनल पार्क भितरकनिका और सिमलीपाल, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में भद्रमा, चिल्का, हथगढ़, कोटागढ़, नंदनकानन, लाखरी और गहिरमाथा। जो हमारा अगला आर्टिकल है वो न्यू व्हेल सॉन्ग के बारे में है। अभी इंडियन ओशन के वेस्टर्न पार्ट में एक नए व्हेल का सॉन्ग रिकॉर्ड किया गया, डिटेक्ट किया गया। तो इससे हमें ऐसा लगा कि ये कोई नई व्हेल की पॉपुलेशन है जिसके बारे में अभी तक हम जानते नहीं थे।
क्योंकि जो व्हेल्स होती हैं वो आपस में वेरियस साउंड करके कम्युनिकेट करती हैं, ये सोशलाइज भी करती हैं, एक दूसरे के साथ बातचीत भी करती हैं व्हेल्स आपस में। तो ये आपस में किसी भी चीज़ को डिटेक्ट करने के लिए, आपस में कम्युनिकेट करने के लिए क्लिक्स का, विसल्स का, पल्सेस का, कंपन का, मोन्स का, स्नोर्स का या चिप्स का, क्राइज का सहारा लेते हैं। ये वेरियस साउंड्स हैं जिनका इस्तेमाल ये करते हैं आपस में कम्युनिकेट, कम्युनिकेट करने के लिए या चीज़ों को आइडेंटिफाई करने के लिए। ये क्लिक्स का इस्तेमाल करते हैं। ये जो क्लिक्स होता है वो आसपास चीज़ों से टकराता है और उनकी इमेज इनमें बना देता है, तो उसके बेसिस पे डिटरमाइन करते हैं कि सामने है क्या। तो क्या हम व्हेल्स के सॉन्ग्स को सुन सकते हैं? देखिए कुछ के, क्योंकि इनके जो सॉन्ग की फ्रिक्वेंसी होती है वो 4 किलो हर्ट्ज के आसपास होती है। हम 20 हर्ट्ज से 20 के हर्ट्ज तक सुन सकते हैं। लेकिन कुछ व्हेल्स ऐसी होती हैं जैसे कि, अ, ब्लू एंड फिन्स, ये हम इनकी फ्रिक्वेंसी बहुत कम होती है जो हम सुन नहीं सकते हैं। इनका जो गाना गाने का ड्यूरेशन होता है वो 6 से 35 मिनट के आसपास होता है, लेकिन कुछ व्हेल्स को 22 आवर्स तक भी गाते हुए डिटेक्ट किया गया है। आर्टिकल जो कि पोर्टुलाका लालजी के बारे में है, ये है क्या? कॉन्टेक्स्ट ये है कि जो बॉटनिस्ट हैं उन्होंने अभी हाल ही में वाइल्ड सन रोज की एक नई स्पीसीज को ढूंढ लिया है। कहां पर ढूंढा? ईस्टर्न घाट में ढूंढा। आंध्र प्रदेश का प्रकाशम डिस्ट्रिक्ट का जो एरिया है वहीं पर इसे डिस्कवर किया गया है। इसके कुछ बहुत ही यूनिक फीचर्स हैं, जैसे कि इसमें आपको ट्यूबरस रूट्स मिलेंगे। ट्यूबरस रूट्स कुछ इस प्रकार के रूट्स होते हैं जिसमें वाटर स्टोर करने की कैपेबिलिटी होती है। इसके अलावा यहाँ पर जो लीफ एक्सल्स हैं वहाँ पर आपको कोई हेयर्स नहीं मिलेंगे जो कि ज़्यादातर पत्तों में देखने को मिलते हैं। जैसे ये, ये चीज़ जो आपको इस पत्ते के कोने पर मिल रही है, ये इस पौधे के पत्तों में नहीं मिलते हैं। इनके जो फ्लावर्स होते हैं वो रेडिश पिंक होते हैं। फ्रूट्स एक प्रोलेट शेप में होते हैं। ये शेप जो इंडिकेट किया गया है ये प्रोलेट शेप है। कॉपर ब्राउन सीड्स होते हैं जिनमें चमक नहीं होती। ये कुछ स्पेसिफिक फीचर्स हैं इस पोर्टुलाका लालजी के। इनके जो ट्यूबरस रूट्स हैं ये इनको असिस्ट करते हैं कि ये पत्थरों की दरारों में भी आसानी से उगाते हैं, क्योंकि ये न्यूट्रिशन को और वाटर को स्टोर करके रख लेते हैं। इन्हें सनरोज इसलिए कहा जाता है because ये ब्राइट सनशाइन में ही फ्लावर होते हैं, फूल इनके खिलते हैं। इसके नाम में आप एक लालजी वर्ड देख रहे हैं। एक्चुअली में ये लालजी सिंह जो कि प्रोमिनेंट बॉटनिस्ट रहे हैं बॉटनिकल सर्वे ऑफ इंडिया के, उनके कंट्रीब्यूशन को याद रखने के लिए ये नाम इस फ्लावर को या इस पौधे को दिया गया है। अगला आर्टिकल ब्लू फ्लैग बीच के बारे में है। Minister for environment forest and climate change ने वर्चुअली अभी 8 बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन के साथ इनॉग्रेट किया। अच्छी बात है। ये जो 8 बीचेस हैं इनको सिक्स्थ ऑफ अक्टूबर 2020 को ब्लू फ्लैग, जो ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन है वो ग्रांट कर दिया गया था।
इसको ग्रांट किया जाता किसके द्वारा है? ये ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन एक इंटरनेशनल रिकॉग्निशन होता है जिसे दिया जाता है एक not for profit organisation FEE के द्वारा। फुल फॉर्म है फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंटल एजुकेशन। कुछ क्राइटेरिया है इनको किसी भी बीच को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन देने का, जैसे कि वहां पर Environment को लेकर एजुकेशन इंफॉर्मेशन स्प्रेड की जा रही है, वहां का पानी बहुत बढ़िया है, Environment मैनेजमेंट कंजर्वेशन बहुत अच्छा है, सेफ्टी के स्टैंडर्ड्स बहुत बढ़िया है, तो ऐसे बीचेस को ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन दे दिया जाता है। काफी फायदे होते हैं इसके। फिर लोग जो बीचेस को विजिट करना चाहते हैं टूरिस्ट, उनको आइडिया लग जाता है कि ये बीच बढ़िया है, यहाँ जाया जा सकता है, इसे सर्टिफिकेशन मिला है। तो आठ बीच जिन्हें सर्टिफिकेशन मिला है वो हैं शिवराजपुर द्वारका गुजरात, गोखला दीव का, कासारकोड और पडुबिद्री कर्नाटका का, कप्पड़ केरला, रुशिकोंडा आंध्र प्रदेश, गोल्डन पुरी उड़ीसा, राधानगर अंडमान एंड निकोबार आइलैंड। उद्देश्य ये है कि हम सौ और बीचेस का ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन अवेल करें आने वाले महज तीन सालों में। इस टारगेट के साथ गवर्नमेंट वर्क कर रही है। एशिया पैसिफिक रीजन में इंडिया पहला ऐसा देश बन गया है जिसके पास पचास ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशंस हैं, वो भी जस्ट टू इयर्स में। वैसे इस लिस्ट को टॉप करता है स्पेन, जहां पर पाँच सौ साठ ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन वाले बीचेस हैं। ये सर्टिफिकेशन केवल बीचेस को नहीं दिया जाता बल्कि मरीनास को भी दिया जाता है, जहां पर लोग बोटिंग के लिए जाते हैं और जो बोटिंग टूरिस्ट ऑपरेटर्स होते हैं उनके लिए भी सर्टिफिकेशन ग्रांट किया जाता है। ये एक ट्रेडमार्क की तरह होता है, मतलब बढ़िया चल रहा है सब कुछ। कोलार लीफ नोज्ड बैट के बारे में है। यहाँ पर लीफ नोज्ड का मतलब समझ में आ रहा है कि पत्तियों जैसी नाक होगी। अब ये इमेज में है, आप डिसाइड कर लीजिए कि पत्तियों जैसी है या फिर नहीं है। बैट मतलब चमगादड़। कर्नाटका के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने अभी बैट कंजर्वेशन इंडिया ट्रस्ट के साथ मिलकर ये प्लान बनाया है कि वो कोलार लीफ नोज्ड बैट को एक्सटिंक्ट होने से बचाएंगे और उसके लिए इनिशिएटिव चलाएंगे। इससे साफ हो गया कि इनकी संख्या बहुत कम है और इसके लिए प्रयास किए जा रहे हैं। साइंटिफिक नेम है हिप्पोसिडरस हाइपोफाइलस। वैसे यूपीएससी ये साइंटिफिक नेम तो आपसे नहीं पूछेगी। ये इंडिया के एंडेमिक हैं, ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। मैं रिपीट करता हूं आपके लिए, ये इंडिया के एंडेमिक है, यानी कि भारत के लिए स्थानिक हैं, केवल यहीं पर आपको मिलेंगे, कहीं और नहीं मिलेंगे। वर्तमान में कर्नाटका के कोलार डिस्ट्रिक्ट में केवल एक गांव है जहां पर सिर्फ एक केव में आज ये पाए जा रहे हैं। हनुमाना हल्ली एक विलेज है, वहां पर की एक सिंगल केव बची है जहां पर अभी ये वर्तमान में हमें मिलते हैं। आईयूसीएन रेड लिस्ट में क्रिटिकली इंडेंजर्ड हैं। कई सारे कारण हैं इनके कम हो जाने के। लैंड यूज बिगड़ रहा है, इनको कई बार हंट कर लिया जाता है। ये चूंकि गुफाओं में रहना पसंद करते थे और पत्थरों का उत्खनन स्टार्ट हो गया, स्टोन को क्वायर किया जाने लगा, तो उससे भी इनका जो हैबिटेट था वो खराब हो गया। जो कोलार लीफ नोज्ड बैट है वो इसके पहले दो केव्स में पाया जाता था, लेकिन किसी कारण से एक केव में ये गायब हो गया, अब केवल एक ही केव में ये मिलते हैं।
इसके, इस पूरे केव के आसपास का 30 एकड़ का जो इलाका है उसको कर्नाटका की सरकार ने प्रोटेक्टेड एरिया डिक्लेयर कर दिया है और वहां पर किसी भी नए इंफ्रा के कंस्ट्रक्शन पर रोक लगा दी गई है। उसके लिए प्रायर अप्रूवल रिक्वायर्ड होगा ताकि अगर ये बैट आसपास के एरिया में स्प्रेड होना चाहते हैं तो आसानी से हो सकें। बैट कंजर्वेशन इंडिया ट्रस्ट की बात करें तो नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है जिसका उद्देश्य जो बैट है उसके हैबिटेट को प्रोटेक्ट करना है। इनका हेडक्वार्टर कर्नाटका के बेंगलुरु में है।
अगला आर्टिकल सी ग्रासेस के बारे में है। तो साइंटिस्ट ये कहते हैं कि अगर हमें क्लाइमेट चेंज को कंट्रोल करना है, रेगुलेट करना है, तो उसके लिए सी ग्रासेस को बचाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब इतनी ही लाइन से आपको ये समझ में आ गया होगा कि सी ग्रासेस को इसीलिए बचाया जा रहा है क्योंकि sea grasses are good and efficient carbon sinks. Good and efficient carbon sink का काम करते हैं ये सी ग्रासेस, इसीलिए इनको बचाना ज़रूरी है। जिस तरीके से आप देखते हैं सॉइल कार्बन सिंक है, ट्रीज है कार्बन सिंक होते हैं, इस तरीके से आपका सी ग्रास भी कार्बन सिंक है। अब सी ग्रास जो है, आपने कभी यूट्यूब पे वीडियो देखे होंगे स्कूबा डाइविंग वगैरह के, तो आपने देखा होगा सी ग्रासेस को, ये जो है सी के सरफेस पे उगते हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो इनमें फूल भी होंगे, पत्ते भी होंगे, घास भी देखने मिलेगा, स्टेम होती हैं, लीव्स होती हैं और सीड्स और फ्लावर्स सब कुछ होगा। एकदम बिल्कुल ऐसा लगेगा जैसे जो ज़मीन पे उगते हैं वही पानी के अंदर उग गए। ये आपको हर जगह देखने मिल जाएंगे, चाहे आप ट्रॉपिकल वाटर्स की बात करें या फिर आर्कटिक सर्कल की बात करें, हर जगह आपको लगभग सी ग्रासेस देखने मिल जाते हैं जो कि सबमर्ज्ड होते हैं वाटर के अंदर। कुछ और जानकारी अगर इनके बारे में हासिल करें तो ये रिप्रोडक्शन जो है वो सेक्सुअल और एसेक्सुअल दोनों मेथड से करते हैं। ये चाहे मड हो या रॉक हो, हर जगह आपको देखने मिलेंगे, एक्सटेंसिवली ग्रो करते हैं, चाहे मडी सॉइल हो, सबस्ट्रेट हो या सैंडी सबस्ट्रेट हो, हर जगह ये आपको मिल जाएंगे। खासियत इनकी ये है कि टेरेस्ट्रियल प्लांट्स जो थे 70 से 100 मिलियन ईयर्स अगो, वही इवॉल्व हो गए हैं, उन्हीं ने एवोल्यूशन के दौरान अपने आप को सी ग्रास में तब्दील कर लिया है। इंडिया में भी सी ग्रासेस बहुत देखने मिलते हैं, पर्टिकुलरली जो पाक स्टेट का एरिया है, गल्फ ऑफ मन्नार का एरिया है तमिलनाडु के पास में, यहाँ पर आपको सी ग्रासेस देखने मिलते हैं। पर दिक्कत की बात यह है अब धीरे धीरे ये थ्रेटन होते जा रहे हैं। इससे सवाल आता है कि थ्रेटन क्यों हो रहे हैं, क्या वजह है उसकी, उसके बारे में भी चर्चा करेंगे। तो इसी वजह से अब तमिलनाडु के आसपास में जो तमिलनाडु के फॉरेस्ट डिपार्टमेंट है वो रेस्टोरेशन का काम चालू कर रहे हैं, सी ग्रासेस का रेस्टोरेशन कर रहे हैं। कुछ महत्वपूर्ण सी ग्रासेस हैं जैसे सी काउ ग्रास हो गई। थोड़े से नाम इसीलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि कहीं ना कहीं घुमा फिरा के यूपीएससी सवाल पूछ लेती है। इसका नाम है साइमोडोसिया सेरोलाटा। वैसे ही थ्रेडी सी ग्रास होते हैं जिसको कहते हैं साइमोडोसिया रोटुंडाटा। फिर नीडल सी ग्रास होते हैं जिसको सेरिंगोडियम इसोटिफोलियम कहते हैं। फिर फ्लैट टिप्ड ग्रास होते हैं जिसको हॉल्ड्यूल यूनि यूनिनर्विस कहते हैं। अब यहाँ दिक्कत यह है कि कभी-कभी इस तरीके का सवाल आ जाएगा, आपको एक वर्ड दिया रहेगा और आपसे पूछा जाएगा ये क्या है, क्या ये इन्वेसिव स्पीशी है, क्या ये सी ग्रास है, क्या ये बर्ड है, क्या ये बटरफ्लाई है। वहाँ पर आपको नाम पता होना चाहिए, इसीलिए एक दो बार पढ़ लें, याद हो जाए अच्छी बात है, दो नंबर मिल जाएंगे, नहीं होंगे तो सवाल तो छूटेगा।
तो सी ग्रास के बारे में हम बात करें तो उनको कैसे थ्रेट्स हैं इसकी बात करते हैं। पहले तो देखिए आइस कोरिंग हो जाए, स्टॉर्म्स, ग्रेजिंग, ये सारी चीज़ें हैं। यूट्रिफिकेशन आप जानते हैं, अगर किसी भी वाटर बॉडी में एक्सेसिव मिनरल्स हो जाते हैं तो यूट्रिफिकेशन हो जाता है, जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ की वजह से होता है। डेसिकेशन मतलब वो जो जगह है वो सूख जाए तो भी सी ग्रासेस को दिक्कत हो जाती है। मैकेनिकल डिस्ट्रक्शन, जिसमें आप जानते हैं वाटर ट्रॉलिंग, जो ट्रॉलर्स होते हैं फिशिंग के लिए, फिश ट्रॉलिंग होती है, उससे भी सी ग्रासेस को नुकसान होता है। सिल्टेशन से अगर उनके ऊपर मिट्टी सिल्ट वगैरह डल जाए तो भी उनको नुकसान होता है। ओवर फिशिंग है, न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा हो जाए, ये सारी चीज़ें जो हैं। साथ में आप देखिए अगर कोस्टल एरियाज़ में कंस्ट्रक्शन होता है तो उससे भी पॉल्यूशन वगैरह होता है और भी जो इकोलॉजिकल एक्टिविटीज़ हैं वो डिस्टर्ब होती हैं, जिसकी वजह से सी ग्रासेस को नुकसान पहुंचता है। तो अब बात करें इंपॉर्टेंस की, तो सी ग्रासेस को कहते हैं इकोसिस्टम के इंजीनियर्स। इनका काम है कि जो सेडिमेंट्स होते हैं उनको ट्रैप कर लेते हैं, जिसकी वजह से पानी जो है आपको काफ़ी साफ नज़र आता है। वाटर क्वालिटी को भी मेंटेन करने का काम सी ग्रासेस करते हैं। और लगभग 11% ऑफ ऑर्गेनिक कार्बन जो है वो ओशन में बरीड है सी ग्रासेस के फॉर्म में, और साथ में 35%, लगभग पैंतीस टाइम्स, सॉरी, 35 टाइम्स ये ट्रॉपिकल फॉरेस्ट से ज़्यादा तेज़ी से कार्बन को कैप्चर करते हैं। तो अगर कार्बन सिंक की बात करी जाए तो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट से 35 टाइम्स ज़्यादा इफेक्टिव कार्बन सिंक्स हैं ये आपके सी ग्रासेस।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.